ओके, चलो भाई, तो हमने प्रीवियस क्लास में मोशन अंडर ग्रेविटी study किया था, right? Okay, and if you remember from class 9 हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती थी ग्राफ्स, है ना? यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन का ग्राफ, नॉन यूनिफॉर्म का ग्राफ। उसमें क्या बनाते थे हम? पोजीशन वर्सेस टाइम, या तुम डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम बनाते थे, राइट? एक्सटी ग्राफ, फिर एक वीटी ग्राफ बनाते थे, velocity-टाइम ग्राफ, फिर एक acceleration-टाइम ग्राफ बनाते थे। तो उसी तरीके से हमारे लिए अब जाके graphs again are going to be very very important. बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग काइनेमेटिक्स से सिंपली ग्राफ से सॉल्व कर रहे होंगे, तो ग्राफ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हिस्सा है हमारा काइनेमेटिक्स में। बट वो ग्राफ्स, पहले हम लोग physics की बात करने से पहले, वो वीटी ग्राफ, एक्सटी ग्राफ, वो सब की बात करने से पहले, पहले आज मैं तुमको थोड़ी सी मैथमेटिक्स डिस्कस करता हूँ ग्राफ्स के बारे में, ठीक है? उसमें मैं क्या-क्या चीजें डिस्कस करूंगा, एक तो स्ट्रेट लाइन के बारे में बात करूंगा कि स्ट्रेट लाइन की क्या इक्वेशन होती है, कहां वो वाई एक्सिस को काटती है, कहां वो एक्स एक्सिस को काटती है, दो पॉइंट्स गिवन है तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन कैसे लिखनी है, मतलब ऐसी चीजें ऑल्दो तुम लोगों ने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ी हुई है टेंथ क्लास में, but still I want to talk little more in detail again, ठीक है? एंड दूसरी चीज मैं यही बात करूंगा कि जो हमारे पास एक ग्राफ होता है उसकी जो स्लोप ऑफ टेंजेंट होती है, if you remember from one of the previous lectures हमने देखा था कि अगर मुझे स्लोप ऑफ द टेंजेंट देखता हूं तो वो मुझे क्या बताता है, रेट ऑफ चेंज बताता है, और रेट ऑफ चेंज क्या होता है, dy by dx होता है, ठीक है। तो वहीं से पहले हम स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा तुमको एक बेटर फील देने की कोशिश करता हूं कि क्यों मैं ऐसा कहता हूं कि जो स्लोप ऑफ द ग्राफ होता है, जो tan थीटा होता है, वो हमारा dy by dx के बराबर होता है। Let's try to understand this little more deeply. तो ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा फोकस आज डाल के चलना, बिकॉज ऑब्वियसली मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, थोड़ा ध्यान लगेगा, तो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। मान लो मेरे पास एक y है जो कि x के साथ रिलेटेड है, let's say y is equal to x square. मेरे पास एक ग्राफ है y is equal to x square का मुझे ग्राफ बनाना है। क्या बनेगा? एक पैराबोला बनेगा, बहुत ही एक बेसिक सा एक पैराबोला बनेगा। और वो पैराबोला कैसा दिखेगा, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। सबको ये चीज समझ में आएगी कि हमारा वो पैराबोला कुछ इस तरह से दिखेगा, वही ऐसा एक पैराबोला दिखेगा। क्या सबको समझ में आता है, है ना?
ठीक है, कंप्लीट पैराबोला ऐसा बना सकते हो तुम, लेकिन मैं बस हाफ ऑफ द पैरा मैं पॉजिटिव साइड पे दिखा रहा हूं। कैसे बनाया मैंने, कैसे सोचा, मुझे पता है मैं एक ऑर्डर्ड पेयर्स ले लेता हूं कि x is equal to zero के ऊपर y कितना होगा, जीरो। मतलब ग्राफ मेरा कहां से स्टार्ट होना चाहिए, ओरिजिन से। X is equal to one पे y कितना हो जाएगा, वन, टू पे कितना हो जाएगा, फोर, थ्री पे कितना हो जाएगा, नाइन। तो इस तरह से मैं कुछ पेयर्स ले लूंगा वैल्यूज के। मैं कहूंगा जी देखो ये मेरे लिए हो गया जीरो कॉमा जीरो, ये मेरे लिए हो गया लेट से वन कॉमा वन, ये मेरे लिए हो गया लेट से two comma two comma four, ये हो गया मेरे लिए थ्री कॉमा नाइन। तो ऊपर की तरफ बढ़ते जाएगा। क्या ये बात सबको समझ में आती है? ठीक है, अब अगर मैं तुम यहाँ पे दो पॉइंट्स लेता हूं, ठीक है, let's say I take these two points. एक पॉइंट मैंने लिया यहाँ पे पॉइंट नंबर वन और दूसरा मैं पॉइंट लेता हूं यहाँ पे point number two. Let's say this is A point, this is B point. तुमसे मैं एक सवाल पूछता हूं कि बताओ कहां पे मेरा rate of change of graph ज्यादा है, कहां पे मेरी जो y की वैल्यू है वो जल्दी से चेंज हो रही है। क्या जवाब दोगे इसका? B के ऊपर। सबको समझ में आता है B के ऊपर चेंज हो रही है वैल्यू, और वो कहां से समझ में आता है? Let's try to recall. हमने एक चीज पढ़ी थी कि हम लोग ग्राफ्स के ऊपर क्या बना सकते हैं, टेंजेंट बना सकते हैं, राइट? कि अगर मैं इस ग्राफ पे एक टेंजेंट बनाऊंगा तो यहां पे मेरी टेंजेंट कुछ ऐसी दिखेगी, this is going to be the tangent of the graph, right? और यही टेंजेंट अगर मैं यहां बनाने की कोशिश करूंगा तो वो टेंजेंट कुछ ऐसी बननी चाहिए। सबको समझ में आती है ये बात? इसका मतलब वही जो टेंजेंट यहां जो मेरा एंगल है वो इतना एंगल बना रही है यहां पे, let's say this angle is equal to theta one, और यहां पे जो एंगल बन रहा है वो यहां पे विद एक्स एक्सिस कितना बन रहा है, थीटा टू। अब मैं तुमसे बोलता हूं कि tan theta two, what is tan theta two? That is slope at point B, slope at point B, और I can say this is equal to dy by dx at point B. सबको समझ में आती है ये बात कि dy by dx at point B. Similarly अगर मैं तुमको बोलता हूं कि dy by dx at point A कितना है, तुम बोलोगे that is equal to slope at point A, क्योंकि dy by dx क्या बताती है, slope, और slope का मतलब क्या होता है, tan of that angle which is made with the tangent and the x axis, tan theta 1। तो सबको समझ में आ रहा है। अब सबको दिख रहा है कि कौन सा एंगल ज्यादा है, थीटा वन ज्यादा है कि थीटा टू ज्यादा है? थीटा टू ज्यादा है। थीटा टू ज्यादा मतलब ग्राफ ऊपर की तरफ जल्दी से जाना चाह रहा है, मतलब y की वैल्यू ज्यादा चेंज होना चाह रही है जल्दी से, तो tan थीटा टू भी बड़ा होगा अगर थीटा टू बड़ा है, तो tan थीटा टू बड़ा होगा तो मतलब slope किसकी ज्यादा है, b की ज्यादा है। और I can say कि मेरी डिफरेंशिएशन कहां पे ज्यादा है, b पे, या फिर मैं बोलूंगा कि rate of change of y कहां पे है x के रिस्पेक्ट में, b पे ज्यादा है।
ये सब हम लोग बातें करते हैं यहाँ पे कि अगर मुझे कभी भी क्वेश्चन आए कि find the slope of graph at point B, तो सिंपली क्या करेंगे, मैं डिफरेंशिएट कर दूंगा फंक्शन को, वैल्यू निकाल दूंगा। इतना आसान है मेरे लिए कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करना। किसी को यहां पे कुछ भी डाउट, यहां पे किसी को कुछ भी कोई भी पूछना चाहता है, यहां तक तो सिंपल है एकदम, ठीक है। अब थोड़ी सी इसके बारे में बात कर लेते हैं कि ये, ये आइडिया आया कहां से। ऑल्दो हमको जरूरत है नहीं है वैसे इसके बारे में बात करने की, बट स्टिल अगर मैं इसको थोड़ा सा और अगर मैं इसको डीप में समझना चाहूं कि वाई वी से कि इस पॉइंट पे जो टेंजेंट है वो हमें dy by dx देता है। Let's try to understand a little bit, थोड़ी सी मैथमेटिक्स में चलते हैं। मैं फिर, फिर से रिपीट कर रहा हूं, इतना जानना is more than sufficient, but I just want to explore a little bit over here. करें एक्सप्लोर थोड़ा सा, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। मैं वापस आ जाऊंगा इसे अगली स्लाइड। चलो पहले इतना तो नोट कर ही लो, इतना तो नोट कर ही लो। तो क्लियरली यहां से मैं बोल सकता हूं कि as theta one is greater than theta two, मतलब tan theta one is greater than tan, sorry उल्टा लिख दिया मैंने, as theta two is greater than theta one, so tan theta two is greater than tan theta one, and obviously dy by dx at point B is greater than dy by dx at point A.
बढ़े आगे, चलो। तो थोड़ा सा लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड कि क्यों हमने ऐसा कहा कि टेंजेंट की स्लोप कहां से आई ये बात। देखो, ऑल्दो इट्स इनफ, जितना मैंने करवा दिया वो जानना तुम्हारे लिए physics में इतना काफी है, but still let's try to just understand little more. तो मैं अगेन ग्राफ बना रहा हूं, लेट्स से ये मेरे पास एक ग्राफ है, ठीक है। अब मैं तुमसे same y equal to x square का ग्राफ है ये, मैं तुमको कहता हूं कि मेरे पास यहाँ पे ना दो पॉइंट्स हैं, this is point number A, this is point number B, ठीक है जी। मान लेते हैं वही हमारा ए का जो कोऑर्डिनेट है, ए के जो कोऑर्डिनेट्स हैं that is x one comma y one, and जो बी के कोऑर्डिनेट्स हैं that are how much, x two comma y, ठीक है। अब अगर मैं इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करके एक लाइन बना दूं, let's say I draw a line joining these two points, तो इसको क्या मैं बोल दूंगा, टेंजेंट बोल दूंगा, सॉरी टेंजेंट नहीं बोल दूंगा, क्या बोल दूंगा, कॉर्ड बोल दूंगा, कॉर्ड हो गया है ना, ठीक है। अब अगर मैं तुमको बोलता हूं कि मुझे इस कॉर्ड, जो ये कॉर्ड है जो एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रही है, मुझे उसका टैन थीटा निकाल के बताओ, मतलब just calculate this theta for me, tan theta for me, तो क्या बोल कहोगे कि सर एक ट्रायंगल कंप्लीट कर लो पहले। अगर आप एक ट्रायंगल कंप्लीट कर लेते हो यहाँ पे, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, y two minus y one. सबको ये वैल्यू समझ में आ रही है, लेंथ, क्योंकि ये y coordinate, y one coordinate हो गया, ये पूरा y टू कोऑर्डिनेट हो गया, लेंथ कितनी होगी y two minus y one, और ये लेंथ कितनी हो जाएगी सिमिलरली x two minus x one. सबको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जो मेरा tan थीटा है that is simply equal to y two minus y one upon x two minus x one. कि अगर तुमको किसी भी कॉर्ड की स्लोप चाहिए, कॉर्ड की स्लोप मतलब कि वो कॉर्ड हमारा कितना एंगल बना रही है एक्स एक्सिस, अगर तुमको वो चाहिए तो ये चीज कर सकते हो। और I can say this is simply equal to delta y by delta x. यहां तक भी समझ में आ गया अपने, change in y upon change in x. अगर अब मैं ये बी पॉइंट को स्लाइड करके पास में लाना स्टार्ट कर दूं ए के, थोड़ी देर बाद सोचो, सोचो क्या होगा। अगर मैं बी को यहां ले आऊं तो अब मेरी कॉर्ड कैसी दिखेगी, ऐसी दिखेगी अब मेरी कॉर्ड, है कि नहीं। अब ये मेरी कॉर्ड ऐसी दिख रही है। बी को अगर मैं यहां ले आता हूं तो मैं बोला नहीं मुझे और पास लेके आना है बी को, मैं बी को यहां ले आया। अब मेरी कॉर्ड कैसी दिखेगी, ऐसी दिखेगी अब कॉर्ड। मैं बी को और पास ले आया, अब मेरी जो कॉर्ड है लेट से मैं बी को यहां ले आया, कॉर्ड मेरी और पास आ जाएगी, ये कॉर्ड बन जाएगी।
मैं बी को ऑलमोस्ट ए के बाजू में लाके रख दिया मैंने। What do you think अब मेरी कॉर्ड क्या हो चुकी है? ये मेरी कॉर्ड बन चुकी है। मैं एक अलग रंग में बना देता हूं, इसको येलो में दिखा देता हूं। ये मेरी कॉर्ड बन चुकी है। What do you think, what is this chord? Tangent. Basically जब मैं दो पॉइंट्स को इतना पास में ले आऊंगा तो कॉर्ड मेरे लिए क्या बन जाएगी? टेंजेंट बन जाएगी। जैसे दो सबको ये वर्ड्स पड़े हुए हैं ना सर्कल्स में, कि मान लो ये सर्कल है, मैं तुमको बोलता हूं कि मेरे पास ये दो पॉइंट्स हैं, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन क्या बोलते हो तुम लोग? कॉर्ड। पर अगर मैं बोलता हूं कि मेरे पास ना वो दोनों पॉइंट्स यहां लाई कर रहे हैं, बिल्कुल आजू बाजू लाई कर रहे हैं, बिल्कुल एडजेसेंट पड़े हैं, तो ये ऑलमोस्ट कॉर्ड क्या बन जाएगी? Tangent. In simple words, in simple words, अगर मैं इस पॉइंट को बी को बहुत पास में ले आता हूं, बी को पास लाने का मतलब है कि ए और बी ऑलमोस्ट क्या कर गए हैं? कोइंसाइड। और जब दो पॉइंट्स ऑलमोस्ट कोइंसाइड कर जाएंगे तो दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? Same. Eventually if I am bringing this closer, it means ये डेल्टा एक्स ऑलमोस्ट क्या बन चुका है? Zero. In simple words, I have to calculate delta y upon delta x, where delta x is almost tending to zero. तुम बोलोगे सर डेल्टा y भी तो ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा। हो जाएगा, मैंने कब मना कर रहा हूं। और इस चीज को हम लोग क्या बोला करते थे? Dy by dx। इसी चीज को तो dy by dx का नाम दिया था कि जो स्मॉल इंटरवल ऑफ टाइम के लिए जब स्मॉल डिस्टेंस कवर होता है, उन दोनों की जो रेशियो होती थी, जैसे वहां पे हम एवरेज velocity, उसी को हम क्या बोलते थे? इंस्टेंटेनियस velocity. और उसी को कैसे निकालते थे? डिफरेंशिएशन। तो बेसिकली ये जो चीज है क्या दे रही है? ये तुमको दे रही है स्लोप ऑफ किस क्या, अब कॉर्ड मत बोलो उसको, क्या बोलोगे? Slope of tangent. वो कॉर्ड अब टेंजेंट बन चुकी है कि जब तुमने डेल्टा वाई डेल्टा एक्स में डेल्टा एक्स को ऑलमोस्ट पास में लाके खड़ा कर दिया ना, वो पॉइंट अब कॉर्ड नहीं रही तुम्हारे लिए, अब वो ऑलमोस्ट क्या बन चुकी है? टेंजेंट। इसीलिए अगर मैं कभी तुमको बोलता हूं कि dy by dx क्या देता है, ये तुमको slope of tangent to the graph देता है। यही हम लोग अभी पिछले स्लाइड पे सारा पढ़ के आए हैं कि इस पॉइंट पे अगर मैं तुमको बोलता हूं कि मुझे यहां पे स्लोप ऑफ टेंजेंट चाहिए, तो वो क्या देगा? स्लोप ऑफ टेंजेंट चाहिए, स्लोप ऑफ बी यहां पे चाहिए, स्लोप ऑफ ए यहां पे चाहिए, कैसे मिलेगा? तुम सिंपली उस पॉइंट पे क्या निकाल दो? Dy by dx, which is equal to tan theta 1. That's it, which is equal to tan theta 1, कि ये कितना एंगल, ये जो टेंजेंट है ये कितना एंगल बना रही है, tan of that angle.
इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि dy by D x जो होता है, देखो ये dy by D x है, मैथ्स में इसको हम dy by D x बोलते हैं। ओके, किया भी था हमने, किया भी था हमने, velocity के लिए पढ़ा था ना, वी क्या बोलते थे हम लोग, limit delta t tending to zero delta x upon delta t, इसी को हमने क्या लिखा था, dx by D T, velocity, instantaneous velocity. वही चीज हम लोग यहाँ पे अभी डिस्कस करना चाह रहे हैं कि अगर मुझे किसी भी पॉइंट पे slope ऑफ टेंजेंट पता चल जाती है, वही मेरा उस पे क्या है, dy by dx, या वही मेरा क्या है, rate of change of that quantity. ठीक है जी, अभी हम y और x की टर्म्स में बातें कर रहे हैं, थोड़ी देर में हम लोग position time, velocity time, acceleration time के टर्म्स में बातें करेंगे। ठीक है, सॉल्व करके देखें कुछ क्वेश्चंस। सिंपली अब तुमको क्वेश्चंस किस टाइप से मैं पूछूँगा, मैथमेटिक्स के किस टाइप के क्वेश्चन कराना चाह रहा हूं, नोट करना है तुम लोगों ने, कर लो इसको जल्दी से। अगेन मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, this is what you need to know, that's it. ये जस्ट एक्सप्लेन कर रहा था वाई वी से कि slope ऑफ टेंजेंट हमारा dy by dx होता है। फिर हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं मैथ्स, मैथमेटिक्स में। लेट्स मूव, आगे बढ़े। अच्छा, बड़े नंबर आए हैं तुम लोग के बोर्ड्स में, मैंने देख रहा था, कितने कितने आ गए? 94 आ गए, 95 से ज्यादा भी आए होंगे फिर तो तुम लोग के, हैं? उसके तो 99.6। भाई कैसे, किसमें कम है उसके? एसएसटी में सुना तो यही है, हैं? हाँ सॉरी सॉरी, कम थोड़ी है।
बाकियों के भी आए हैं क्या 97, 98 टाइप्स किसी और के? कितने आए हैं? 97 कितने आए? वाह भाई वाह, और भी आए किसी का 97 है?
बहुत हो गया।
हाँ इसका भी मैंने देखा था, फोटो डाल रखी थी। हैं?
बहुत हो गया। हमारी क्लास हमारी क्लास में भी दो बच्चे हैं।
वाह। अरे हमारे टाइम पे सीजीपी, सीजीपी आई थी बस एक साल के लिए, तो पता नहीं कितनी आई थी। You know this is a very good question you are asking and I am answering you very good question कि I don't know because that does not, ठीक है,
जी जी जी
no one has asked me in my past बारह पंद्रह साल में मुझे किसी ने नहीं पूछा ये, ठीक है। पर हर गली मोहल्ले पे पूछा जाएगा कहाँ से कॉल, कौन से कॉलेज से पढ़े हो, ठीक है। So you know what importance is, अब से जो करोगे that is going to be much more important. कल ठीक है केक काट लिए, <laughs> चल बढ़िया कल केक काट लिए, सब हो गया, but now you need to know कि क्या आप तुमको आगे करना है, राइट।
आपको कौन सा आया था?
हाँ अब, अब की पढ़ाई ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी ऑब्वियसली, तो पढ़ लेना आप ढंग से। ये चलो आज पार्टी वार्टी भी करोगे, आज पार्टी वार्टी कर रहे हो आज तो? कि तेरे भी आएंगे, पास हो गए 91, सही है भाई। ओके चलो समझ में आया। जल्दी से दो चार अब क्वेश्चंस करते हैं। Find slope of tangent to the curve, find slope of tangent to the curve, find slope of tangent to the curve y is equal to x square by 2 at x is equal to 1। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है कि slope निकालनी है तुमको, कहां पे x is equal to 1 के ऊपर। तो क्या तरीका लगाना है, slope निकालने का मतलब क्या निकालना है, dy by dx। तो पहले dy by dx calculate करो, कितना बनेगा dy by dx, differentiate करो इसको, क्या होता है इसका डिफरेंशिएशन, 2 आगे आएगा, पावर एक कम हो जाएगी, 2 2 कैंसिल भी हो जाएगा, क्या रह जाएगा सिंपली x। तुमको कहां पे चाहिए, तुमको चाहिए dy by dx at x is equal to 1 के ऊपर, बस x की जगह 1 रख दो तो कितना आ गया dy by dx 1। इसका मतलब समझ रहे हो क्या है? इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा ये ग्राफ बनेगा, देखो y is equal to x square by 2, बिल्कुल पैराबोला बनेगा ऐसा, x square जैसे ग्राफ बनेगा, बस थोड़ा सा 2 से डिवाइडेड रहेगा ग्राफ। नाउ तो y वर्सेस x ग्राफ, तो मुझे जल्दी से बताओ कि 1 पे हमारी वैल्यू कितनी है, जल्दी से 1 डालना है यहाँ पे हाफ, ऑल्दो डजंट मैटर, बट हमको क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि यहाँ पे जो टेंजेंट बनने वाली है ना भाई, ये टेंजेंट की slope कितनी है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि slope of the tangent at what point at x is equal to 1, तो हमको ये निकालना। तो मैंने बोला भाई मुझे इससे मतलब नहीं है, मुझे पता है जो भी slope होगी वो किसके बराबर होगी, dy by dx के। मैंने कर दिया इसको डिफरेंशिएट और x की वैल्यू 1 रख दी।
ये वन क्या रिप्रेजेंट करता है? ये बताता है कि ये जो tan थीटा है ना, ये कितना है हमारा, ये tan थीटा वन, और आई कैन से थीटा कितना है 45 डिग्री। मतलब अगर तुमसे क्वेश्चन में पूछा जाता है यहाँ पे कि बताओ जी आ, वो जो टेंजेंट बनेगी x is equal to one पे, वो x एक्सिस का कितना एंगल बनाती है, तो आंसर क्या दोगे? 45 डिग्री। सही है। और अगर सपोज ये tan, ये वन ना निकल के टू आ जाता तो फिर क्या बोलते, tan थीटा टू आ गया और यू कैन से थीटा कितना आ गया, tan इनवर्स टू आ चुका। सबको समझ में आई ये बात जो है? बेसिकली जो भी हम निकाल रहे हैं स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये हमको tan थीटा निकाल रहे हैं, किसकी हेल्प से? Dy by dx कर। अगला क्वेश्चन जल्दी से कर दो, रिपीट ऐसे ही क्वेश्चन दूंगा। क्वेश्चन इज फाइंड स्लोप, बाकी सारा सेम है। Find slope of tangent to the curve, find slope of tangent to the curve, चाहे लिखना है लिखो, ये जरूर लिख लो कि y is equal to four x cube plus three x square plus eight x plus one, ठीक है, at x is equal to two, at x is equal to two। जल्दी से मुझे slope of tangent to this graph at x is equal to two निकाल के दिखाओ। कितना आया? 68 आ गया। तो dy by dx, dy by dx हमारा बनेगा 12x square plus six x plus eight, सही है। X को उठा के डाल दो यहाँ पे, तो जब डालोगे तो कितना बन के आ जाएगा? 68। मतलब तुम्हारे पास जो स्लोप है दैट इज tan थीटा कितना आ गया? 68। अगर कोई थीटा पूछ ले कि एंगल कितना बन रहा है x एक्सिस के साथ, क्या बोलोगे? tan इनवर्स 68। सिंपल हो गया, दैट्स इट। अगला भी कर दो फिर। क्वेश्चन स्टार्टिंग वाली चीज सेम है, find slope of the tangent to the curve, बस मैं मेन पार्ट लिख रहा हूं क्वेश्चन का। Y is equal to sin x at x is equal to pi by three. Pi by three सब लोग समझते हो 60 डिग्रीज हो गया, राइट। क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने स्टार्ट कर दिए डीसी पांडे में से, ठीक है। चेक पॉइंट्स वगैरह कितने कर लिए? मैंने तो आई थिंक काफी सारे दे दिए थे, चार किए, दो किए, दो रह गए अभी।
कितना है dy by dx? तो dy by dx आ गया cos x, cos x हमको x की वैल्यू कितनी डालनी है यहाँ पे? Pi by three, sixty degree basically, तो कितना आ जाएगा? हाफ। और I can say dy by dx मतलब tan theta, that is slope हमारे पास आ चुकी है हाफ। और I can say theta is equal to tan inverse half, that is x axis के साथ हमारा ये कर्व इतना एंगल बना रही होगी। सबको समझ में आ रही है बात जो है? एक आखिरी क्वेश्चन एक और कर दो। क्वेश्चन सेम रहेगा सब कुछ। Find slope of tangent to the curve y is equal to e to the power x plus log x at x is equal to 4। याद है तुम लोग को डिफरेंशिएशंस? तो dy by dx कितना आएगा? E to the power x, e इसका सेम रहती है, और log x की क्या होती है? 1 by x। बस कुछ नहीं, x को 4 डाल दो दोनों जगह पे नीचे, तो it will become e to the power 4 plus 1 by 4, बस यहीं पे छोड़ दो, ठीक है। तो ये आ गया हमारा slope of tangent to the curve at x is equal to 4 to this graph. यहां तक किसी को कुछ पूछना है? नहीं। तो हमने ये डिस्कस किया है अभी तक। एक बार फिर से समराइज कर रहा हूं, फिर हम आगे बढ़ रहे हैं कि मेरे पास बेसिकली अगर एक ओए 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 आराम से आराम से आराम से आराम से ध्यान से देख लो इधर, कि अगर मेरे पास एक y वर्सेस x का ग्राफ है तो dy by dx का मतलब हुआ slope of tangent, slope of tangent in yx graph. यही हुआ ना इसका मतलब कि slope of tangent in yx graphs gives me dy by dx, right? Similarly अगर मेरे पास ये ग्राफ x वर्सेस t हो तो मैं क्या बोलूंगा? मैं बोलूंगा कि इस ग्राफ की जो slope होगी that is slope of xt graph, slope of xt graph मतलब slope of tangent to xt graph, अगर मैं कंप्लीट बोलना चाहूं, slope of tangent to xt graph ये क्या देगा मुझे? Dx by dt। और dx by dt क्या होता है? velocity. तो ये सीख लिया हमने कि अगर मुझे कभी आगे से पोजीशन वर्सेस टाइम ग्राफ देंगे, x position versus time graph देंगे, तो मुझे उस ग्राफ को यूज करके velocity निकालना बड़ा आसान है। मान लो, मान लो मुझे बोल दिया गया कि ये पोजीशन वर्सेस टाइम का ग्राफ है, यहां पे बता दो velocity कितनी है, तो मैं क्या करूंगा, सिंपली टेंजेंट निकाल दूंगा। जैसे अभी पिछला क्वेश्चन था कि x इज इक्वल टू जो भी था फोर टी क्यूब वगैरह, अ, y is equal to four x cube plus करके दे रहा सिक्सटी एट जिसका आंसर आया था। समझ लो वो इक्वेशन हमारी x वर्सेस t होती है, x is equal to four t cube plus something t square plus something t plus one, है ना। तो उस इक्वेशन में अगर मैं dx by dt मैंने निकाला तो सिक्सटी एट आ गया, तो वो क्या बताता है कि उस पॉइंट पे मेरी velocity कितनी है। तो velocity निकालने का, और हम कर भी चुके हैं ऐसे क्वेश्चंस पहले डिफरेंशिएशन के लेक्चर में, कि सिंपली तुम x को डिफरेंशिएट करो और टाइम की वैल्यू भर दो, तो वो जो तुम्हारे पास dx by dt आएगा वो क्या देगा, velocity. या फिर अगर तुम्हारे सामने ग्राफ बना हुआ है, तुम्हें टेंजेंट की स्लोप पता है, एंगल पता है, तो tan थीटा निकाल लो, वही तुम्हारी क्या हो जाएगी, velocity आ जाएगी। Xt ग्राफ से velocity निकाला करेंगे अब हम लोग, बड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए काम। फिर सर बाय सिमिलर लॉजिक फिर तो हमको ये भी समझ में आ रहा है कि अगर हमारे पास xt ग्राफ ना हो और अगर हमारे पास vt ग्राफ हो, शायद हम कुछ और भी निकाल पाएंगे इसको यूज करके। क्या कर सकते हैं फिर हम, acceleration निकाल सकते हैं कि अगर मेरे पास एक vt ग्राफ है, आई वुड से कि सर जो dv by dt है ये हमको क्या दे देगा, ये हमको दे देगा slope of vt graph, slope of tangent to this graph, slope of tangent to vt graph. और dv by dt होता क्या है, अच्छा ये कौन सी velocity और कौन सी acceleration की बात करी जा रही है, इंस्टेंटेनियस। तो अगर मुझे कभी भी एक ग्राफ को यूज करके, एक xt ग्राफ को यूज करके इंस्टेंटेनियस velocity चाहिए, जिस इंस्टेंट पे चाहिए ना उस इंस्टेंट की स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल दो। और वो कैसे निकालते हैं, dy by dx से, या फिर अगर थीटा पता है तो tan थीटा से। तो this is what is our learning right now कि हम लोग xt ग्राफ से velocity निकाल सकते हैं स्लोप लेके, और vt ग्राफ से फर्दर acceleration निकाल सकते हैं। कि जो हमने कहानी पढ़ी थी डिफरेंशिएशन में xva, हमारी ये कहानी अभी पूरी हुई है कि x से v करना है तो पहुंचना है तो क्या करते थे हम लोग, डिफरेंशिएट। डिफरेंशिएट का सिंपल मतलब क्या हो गया, स्लोप, स्लोप ऑफ टेंजेंट। या फिर v से a पे जाना तो क्या करते थे, अगेन डिफरेंशिएट, या इसका मतलब क्या हो गया, स्लोप। ये किसकी स्लोप है, x से v पे पहुंचना, xt ग्राफ की, कि xt ग्राफ की स्लोप से v मिल जाएगा और vt ग्राफ की स्लोप से क्या मिल जाएगा तुमको, a मिल जाएगा।
क्योंकि differentiation and slope is actually the same. समझ में आया सबको? ओके, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं थोड़ा? चलो,
Velocity को tan inverse
नहीं tan इनवर्स नहीं, tan theta, velocity is tan theta, theta is equal to tan inverse v ऐसा बोल सकते हो, velocity is tan theta. बाकी क्वेश्चंस आएंगे हम देखेंगे उसको, डोंट वरी। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। तो अगर मैं तुमको यहाँ पे ये ग्राफ देता हूं, एक क्वेश्चन, एक सिंपल सा बहुत बेसिक सा क्वेश्चन दूंगा, ये ऐसे बना देते हैं। This is x versus t का ग्राफ, ठीक है। मैं ऐसे ग्राफ बना के देता हूं कि मान लो मेरा x वर्सेस t का ग्राफ ऐसा है, ठीक है। तुमको मैं पूछता हूं कि इस पॉइंट पे velocity कितनी है, तुम्हारा जवाब क्या होगा? जीरो velocity है। हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में कि मैक्सिमम मिनिमम वाली चीज याद है? हम लोग इसको मिनिमम क्यों बोलते थे, कहां पे मिनिमम बोलते थे? जहां dy by dx क्या होता है, जीरो होता है। Dy by dx मतलब dx by dt हो गया इस ग्राफ के लिए। तो यहां हमारी velocity, क्योंकि ये जो हमारी यहाँ पे टेंजेंट बनेगी वो टेंजेंट x एक्सिस का कितना एंगल बना रही है, जीरो डिग्री एंगल, जिसके कारण यहां velocity क्या होगी हमेशा जीरो। सही है। अच्छा, एक पॉइंट और दे रहा हूं, एक यहां पॉइंट देता हूं। अगेन यहां पे टेंजेंट ऐसी टेंजेंट बनेगी, मैं तुमसे पूछूंगी यहां पे velocity क्या होगी, तुम बोलोगे सर ये जो एंगल बना है थीटा, इसका tan थीटा ले लो तो तुम्हारे पास velocity आ जाएगी। और क्योंकि यहाँ पे थीटा एक एक्यूट एंगल है, tan of any acute angle is a positive quantity, I would say that velocity at this point is positive value, क्योंकि velocity एक positive value होगी यहाँ पे। And by the same logic अगर मैं तुमको पूछूं मेरी यहां velocity कितनी होगी, तुम बोलोगे सर यहां टेंजेंट बना लो और इसका तुम x एक्सिस का एंगल, और मैं क्या कहूंगा कि ये कैसा एंगल है, ऑब्ट्यूज एंगल। हमेशा पॉजिटिव एक्स एक्सिस का एंगल बना रहा है और ये ऑब्ट्यूज एंगल है, और tan ऑफ ऑब्ट्यूज क्या होता है, नेगेटिव होता है। कैसे? देखो, sin theta upon cos theta, tan theta is sin theta upon cos theta. Obtuse angle के लिए sin थीटा तो पॉजिटिव है, पढ़ा था हमने, लेकिन cos थीटा क्या है, नेगेटिव है, जिसके कारण tan थीटा क्या बन जाएगा, नेगेटिव बन जाएगा। सेकंड क्वाड्रेंट में sin is positive, cos is negative, तो tan थीटा नेगेटिव है, तो यहां velocity क्या हो जाएगी मेरी, एक नेगेटिव क्वांटिटी हो जाएगी। सबको समझ में आ रहा है? इन सिंपल वर्ड्स अगर मैं तुमको बोलता हूं कि यहां से लेके यहां तक हमारी velocity क्या होगी हर पॉइंट पे? नेगेटिव होगी, बिकॉज यहां ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा है। ऐसा भी सोच सकते हो, या तो ऐसा सोच लो कि हमारा ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा, या तुम ऐसा भी सोच सकते हो कि तुम्हारी पोजीशन की वैल्यू कम होती जा रही है। पोजीशन की वैल्यू कम होने का मतलब है कि तुम ओरिजिन की तरफ वापस आते जा रहे हो। क्या ये बात समझ रहे हो? अगर मैं बोलता हूं कि पहले तुम x is equal to 10 पे थे, अब तुम x is equal to 5 पे हो, तो तुम किधर जा रहे हो? तुम ओरिजिन की तरफ जा रहे हो ना। और अगर मैं बोलता हूं पहले x is equal to 10 थे, अब x is equal to 20 हो, तो तुम ओरिजिन से दूर जा रहे हो। अगर तुम्हारी पोजीशन बढ़ते जा रही है तो तुम पॉजिटिव x की तरफ जा रहे हो, मतलब तुम्हारी velocity पॉजिटिव है, तुम राइट जा रहे हो। अगर तुम वापस आ रहे हो तो तुम्हारी velocity क्या है? नेगेटिव है। वो सब समझ में आ रहा है कि यहाँ x कम होने का मतलब तुम्हारी velocity नेगेटिव है, यहां तुम्हारी velocity, समझ में आ रहा है? ऑल्दो सिर्फ इतना बोलना काफी नहीं है, obviously there will be other factors also, acceleration का भी एक फैक्टर आएगा, हम देखेंगे। This is not the complete thing, but just एक तुमको एक रफ एक आइडिया दे रहा हूं। नीचे जा रहे हैं यहाँ पे, या फिर तुम ऐसा बोल लो कि हमारा जो एंगल थीटा है एक ऑब्ट्यूज है, velocity is negative. And similarly अब मैं तुमको बोलता हूं इतने रीजन में तुम्हारी velocity क्या रहेगी? पॉजिटिव। और यहां क्या सिचुएशन है? सबको समझ में आया? क्लियर हो गया? तो velocity नेगेटिव, पॉजिटिव और जीरो देखना आ गया। अगर ग्राफ तुम्हारा ऐसा बना के दिया जाए, लेट्स सी, अगर ग्राफ मैं तुमको ऐसे बना के दूं एक्स टी, इस बार ऐसा बना के देता हूं। अगेन मैं तुमसे पूछता हूं कि टॉप पॉइंट पे velocity कितनी है, क्या जवाब दोगे? जीरो। यहां पे velocity क्या है, पॉजिटिव के नेगेटिव? पॉजिटिव, क्योंकि इस बार तुम्हारी ये स्लोप बन रही है, ये एंगल क्या है, एक्यूट एंगल। और यहां velocity क्या है, नेगेटिव, क्योंकि ये एंगल कितना बन रहा है, ऑब्ट्यूज। तो velocity यहां है पॉजिटिव, यहां है नेगेटिव। तो सब लोग आइडेंटिफाई कर लोगे velocity कहां पॉजिटिव है कहां नेगेटिव है। तो ऑब्वियसली इतने रीजन में velocity इज पॉजिटिव एंड इतने रीजन में velocity इज नेगेटिव, और यहां तो टॉप पॉइंट पे velocity जीरो है। और जो चीज हम VT, XT ग्राफ में velocity के लिए कर रहे हैं, वही काम हम लोग VT ग्राफ में acceleration के लिए, कि अगर मैं बोलता हूं ये VT ग्राफ होता तो सेम स्टोरी, यहां acceleration जीरो, यहां acceleration पॉजिटिव, यहां acceleration नेगेटिव, सेम यहां पे भी। क्या ये चीज सबको समझ में आया? और ये रीजन क्या थी, तुम यहां पे लिख भी लेना, अ, नीचे कि इफ थीटा एक्यूट मतलब tan theta is positive, if theta is obtuse मतलब tan theta is negative. तो यहां से तुमको आइडिया लग जाएगा कि velocity पॉजिटिव है नेगेटिव है, एंड सेम फॉर acceleration.
ओके, आगे बढ़े, चलो एक सिंपल सा क्वेश्चन करते हैं। तो बहुत सिंपल है, थ्योरेटिकल सा ही है कि मैंने तुमको कहा कि मेरे पास ये एक VelocityTimeGraph है या xt ग्राफ है। मैं यहाँ पे दो पॉइंट्स बना रहा हूँ, this is point number 1, this is point number 2, point number 1, point number 2। Already हम डिस्कस कर भी चुके हैं। मैं पूछूं कि velocity कहाँ ज्यादा है, ऑप्शंस तुमको दे रहा हूं, v1 is equal to v2, v1 greater than v2, v2 greater than v1। क्या आंसर आएगा इसका? v2 greater than v1, because जो यहां टेंजेंट बनेगी और जो यहां टेंजेंट बनेगी उसमें एंगल ज्यादा होगा सेकंड वाले में, तो clearly v2 will be greater than v1। वहां पे rate of change of distance ज्यादा है। दैट्स इट। बहुत ही नॉर्मल सी बात हमने कर दी कि इसका आंसर हमारे पास बन गया third. This, this is my answer, v2 greater than v1। Simple, सबको समझ में आया कि velocity यहां मैक्सिमम है। लेकिन मुझे इसका जवाब दो जल्दी से, यहां से देखना। अब मैं तुमको बोलता हूं again I have an xt graph but I have a straight line. अब मैं तुमसे पूछता हूं कि velocity क्या यहां ज्यादा है या यहां ज्यादा है, तो क्या जवाब दोगे 1 और 2 में से? इस बार तुम कहोगे कि v1 हमारा v2 के बराबर है। कैसे तुमने ये जवाब दिया? क्योंकि शायद तुमको ये याद ही होगा कि एक, एक यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ ऐसा दिखता है, शायद xt ग्राफ भी तुमको याद होगा 9th क्लास में यूनिफॉर्म मोशन, या अदरवाइज सिंपल हम लोग जो अभी पढ़ रहे हैं, मैं तुमको पूछूं कि यहां पे टेंजेंट, स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या है, तुम बोलोगे सर स्ट्रेट लाइन खुद ही खुद को टेंजेंट होती है, तो ये खुद क्या है यहाँ पे टेंजेंट, और यहाँ पे भी खुद क्या है टेंजेंट। तो मतलब अगर तुम्हें यहाँ पे अगर तुमको स्लोप निकालनी पड़ेगी ये भी थीटा होगा और ये एंगल भी कितना होगा थीटा होगा।
तो हर पॉइंट, चाहे मैं दो पॉइंट छोड़ो, मैं जितने मर्जी पॉइंट बना लूं इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर, एवरी पॉइंट पे मेरी velocity क्या है? सेम। तो स्ट्रेट लाइन की जब मैं slope की बात करूंगा वो हर पॉइंट पे क्या रहती है? सेम रहती है। लेकिन इसकी जो slope की मैं बात करूंगा वो हर पॉइंट पे चेंज होते जा रही है। पहले कम थी, फिर slope बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है। यहां slope क्या है? Constant. Slope constant का मतलब ये है कि वो कैसी लाइन है, मतलब कैसा ग्राफ है, वो एक स्ट्रेट लाइन। समझ में आया? अभी तक जितना भी पढ़ाया गया सब कुछ क्लियर है? क्योंकि अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्ट्रेट लाइंस की थोड़ी डिस्कशन करना चाह रहे हैं। ऑल्दो तुम लोगों को कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से ठीक ठाक आती होंगी चीजें, बट थोड़ा I want to talk little bit about जो कि हमको physics में जरूरत पड़ेगी। कहां जरूरत पड़ेगी? सपोज मैं तुमको ये एक्स टी ग्राफ बना के दे देता हूं, मैं तुमको बोलता हूं यहां पे कि जी ये एक्स टी ग्राफ है, हमारा टाइम वन, वन के ऊपर, हमारी जो, अ, एट वन सेकेंड के ऊपर हम, हम x is equal to ten पे पहुंचे हुए थे, मैं तुमको ये बता देता हूं। और फिर बता देता हूं कि बता हम at x is equal to three पे जाके हम लेट से फोर्टी के ऊपर पहुंच गए थे। तुमको मैं दो पॉइंट्स देता हूं कि t is equal to one पे मैं x equal to ten पे हूं, t is equal to three पे मैं x equal to forty पे हूं। मैं तुमको बोलूं कि मुझे x और t की एक स्ट्रेट लाइन बना के दिखाओ, मुझे x versus t की एक रिलेशनशिप बना के दिखाओ। शायद तुम लोगों ने ऐसी चीज टेंथ में करी होगी। Do you know how to make an equation between two points? कैसे बनाते हो? ओके, तो तुम लोग को slope के बारे में शायद जानकारी है। चलो हेडिंग बना लो जल्दी से, स्ट्रेट लाइंस। तो स्ट्रेट लाइंस को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो बस मुझे यही जानना था कि तुम लोग को पता है कि नहीं, बट slope का जिक्र क्या एनसीईआरटी में होता है?
Slope का जिक्र नहीं होता, लेकिन टीचर्स करवा देते हैं।
ओके ठीक है, बढ़िया, that's good, that is good. आता है?
याद से नहीं
याद सा नहीं हो रहा। कैसे आया नंबर ये? हम्म।
पढ़ के।
<laughs> पेपर तो ओके जी कहंदा क्लियर, ठीक है, ओके। तो बना लिया सबने straight lines. Now let's try to understand. कोई एक जनरल स्ट्रेट लाइन की एक जनरल इक्वेशन क्या होती है? शायद तुम लोग पढ़ के आए हो, क्या पढ़ के आए हो? A y plus b x plus c is equal to zero, ये पढ़ के आए हो। बट हम लोग इसकी जनरल इक्वेशन स्टार्ट करेंगे y is equal to m x plus c के साथ। तुम बोलोगे सर ऐसे कैसे? देखो कोई भी इक्वेशन है, मैं उसको इस फॉर्म में, इसको भी तो ऐसे लिख ही सकता हूं ना, लिख दो इसको y is equal to minus b by a x minus c by a। लिखने को तो मैं इसको भी इस फॉर्म में लिख सकता हूं, माइनस बी बाई ए मेरे लिए क्या हो गया, m हो गया, और ये माइनस सी बाई ए मेरे लिए क्या बना दिया मैंने, उसको c लिख दिया। इन सिंपल वर्ड्स मैं यहाँ पे ये तुमसे डिस्कस करना चाह रहा हूं कि कोई भी दुनिया की एक स्ट्रेट लाइन है उसकी एक जनरल इक्वेशन मैं इस फॉर्म में लिख सकता हूं, y is equal to m x plus.
इसको हम बोलते हैं slope intercept form. Slope intercept form of a straight line. क्यों ऐसा बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे जो m है ना, this m represents slope of the line and this c represents intercept. क्या ये चीज पढ़ी हुई है तुम लोगों ने? Intercept of the line, slope and intercept. ठीक है, तो अगर मैं तुमको बोलता हूँ कि मेरे पास एक लाइन है y is equal to two x plus, इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब ये है कि इस लाइन की का जो इंटरसेप्ट है 3 है ना। What do we mean by intercept? Intercept, intercept हमारा वो पॉइंट होता है, y की वो वैल्यू होती है जहाँ पे हमारी जो लाइन है वो y एक्सिस को कट करती है। ठीक है, बना के दिखाता हूँ, इसका ग्राफ बनाते हैं 2 मिनट की। अगर मुझे इसका एक स्ट्रेट लाइन बना के दिखाना है तुमको, मैं ऐसा बना सकता हूं ना। बेस्ट तरीका क्या होता है, कोई भी दो पॉइंट्स ले लिया करो। ठीक है, कोई भी दो पॉइंट्स ले लो और उनको ज्वाइन कर दो। कैसे बनाते हो? कोई भी दो पॉइंट्स ले लो, whatever you want to. Let's say x is equal to 0 पे y कितना है, 3 हो जाएगा। X is equal to 1 पे y कितना है, 5 हो जाएगा। तो मतलब 0 पे 3 है। यहाँ से स्टार्ट करो ग्राफ को और यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 1,5। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 0,3। मतलब ये y को कहाँ पे कट कर रहा है, 3 के ऊपर कट कर रहा है। तो ये जो लेंथ होती है ना, ये c को रिप्रेजेंट करती है, ये इंटरसेप्ट को रिप्रेजेंट करती है। दैट इज कि y कितना है जहाँ पे कट। सपोज ये लाइन ऐसे कट कर रही होती तो ये नेगेटिव में हमारा y आ जाता है, यहाँ पे, यहाँ पे हमारा पॉजिटिव में हमारा y आ चुका है। तो c is simply the point at which, that is intercept is simply the point on the y-axis where it is cut by that line. And clearly तुम देख सकते हो c कितना है यहाँ पे, 3। अच्छा, अब जल्दी से मुझे एक चीज सोच के बताना है यहाँ पे, अगर मुझे इस लाइन की, ये जो लाइन बन रही है, ये जो लाइन यहाँ पे बन रही है, इसकी स्लोप चाहिए। इसकी स्लोप चाहिए होने का मतलब ये है कि मुझे, मुझे इसका tan थीटा चाहिए। यही है ना इसका मतलब कि मुझे इसका tan थीटा चाहिए। और इसका tan थीटा कैसे निकालोगे? शुरू में आज लेक्चर के स्टार्ट में बताया था। ये क्या होगा तुम्हारे लिए, y2 minus y1, that is 5 minus 3 कितना है ये 2, ये कितना है 1 माइनस 0। तो अगर मैं तुमसे बोलूं tan थीटा कितना है तो क्या जवाब दोगे, 2। और आई कैन से m कितना है यहाँ पे, 2। ऐसे ही तो ये लाइन बनी स्ट्रेट लाइन, कि कोई भी एक स्ट्रेट लाइन है उसकी, उसकी में जो अगर y is equal to m x plus c के फॉर्म की होगी वो, where c represents the intercept and m represents the slope of the line. ठीक है, समझ में आया?
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमको क्वेश्चन तुमको करवा रहा हूं, क्वेश्चन एक करो जल्दी से, क्वेश्चन लिखो जल्दी से। ग्राफ, ग्राफ ही बना लो बस, कुछ नहीं ज्यादा करने के लिए। तो मैं दो पॉइंट दे रहा हूं तुमको, ठीक है। अब सिखा ए, एक, एक एग्जांपल देके तुमको मैं सिखा देता हूं, फिर अगले दो क्वेश्चन खुद से सॉल्व करोगे तुम लोग, ठीक है। तो एक मान लो मुझे क्वेश्चन आता है कि मुझे एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लिखनी है which lies between one comma two and which lies between five comma eight, ठीक है, कि इन दोनों को ज्वाइन करने वाली इस लाइन की मुझे इक्वेशन चाहिए। सपोज मुझे इक्वेशन चाहिए। अब देखो, या तो मुझे इन दोनों, एक तो या तो m पता हो और c दोनों चीजें पता हो तो मैं लिख दूंगा। देखो m तो निकालना बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, कुछ नहीं, eight minus two that is six. अगर मुझे m निकालना हो ना, m is very very easy to calculate. m होता है tan theta, tan theta मतलब हुआ y2 minus y1 that is eight by eight minus two कितना हो गया सिक्स, फाइव माइनस वन कितना हो गया फोर। तो m तो निकालना मेरे लिए बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, लेकिन c तो मुझे पता ही नहीं है। हाँ, या तो एक काम करो, पेपर में ग्राफ ले जाया करो, पूरा ऐसे पॉइंट्स लेके बनाओ, ऐसे पूरा ऐसे काट के देखो कहाँ कट कर रही है, फिर देख के चेक कर लेना इंटरसेप्ट, फिर वहां पे लिख देना y is equal to three by two x plus जो भी, पहले प्रॉपरली ऐसे बनाना, देखना कहाँ जाके कट करता है, वो फिर वहां पे वैल्यू पुट कर देना, तुम्हारा आंसर आ जाएगा। ये एक तो ये तरीका है, बट ऑब्वियसली अब तो NEET वीट में कुछ लेके तो जा नहीं सकते हो, पेन तक वो खुद अपना देते हैं, अब तो कोई भरोसा नहीं है तुम लोग, तुम लोग को, समझ रहे हो? तो अब बेसिकली इसको कैलकुलेट कैसे करना है, तो तुम ऐसा बोलना है यहाँ पे कि ये कुछ भी हो, ये लाइन कुछ भी, कैसी भी लाइन हो, ultimately this is going to be of the form y is equal to mx plus c। तुम्हें बस यहां से दो चीजें निकालनी है, m और c। हम मैंने तुमको पहले बताया, अगर तुमको दो वेरिएबल्स निकालने हैं तो कितनी इक्वेशन चाहिए होंगी, दो इक्वेशन, तीन तो तीन, यहां पे दो वेरिएबल्स हैं, दो इक्वेशन चाहिए। दो इक्वेशन कैसे मिलेंगी, ये पॉइंट को भी इस पे सेटिस्फाई करा दो, इस पॉइंट को भी इससे सेटिस्फाई करा दो, अपने आप m और c निकल के आ जाएंगे। पहले वन टू को सेटिस्फाई करा दो, मतलब x की वैल्यू वन, y की value two, so two is equal to m into one plus c. सबको ये समझ में आया? अब इसकी जरूरत नहीं है, ये मुझे पता है, वैसे मुझे पता है कि m थ्री बाई टू निकल के आएगा, but I don't need this now. अब मैं इस तरीके से करूं, अब इसको भी सेटिस्फाई कराओ, एट डाल दो y, eight is equal to five m plus c, करो सॉल्व, दोनों को डिवाइड कर दो, टू माइनस वन, इधर क्या बनेगा सिक्स, इधर क्या बनेगा फोर एम, तो आ गया कि नहीं आ गया एम, एम आ गया हमारे पास थ्री बाई टू, ठीक हो गया, एम थ्री बाई टू आ गया, थ्री बाई टू यहां पे डालोगे, सी कितना आ जाएगा हमारे पास हाफ, दैट्स इट। बस इक्वेशन निकल के आ गई। Equation y is equal to m by m x, that is three by two x plus half. ये है इस स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन। तो कभी भी तुमको मैं दो, कभी भी दो पॉइंट्स दिया करूं कि इनके बीच इनको ज्वाइन करने वाली स्ट्रेट लाइन बना दो, तो हमेशा यही काम करना है। Y is equal to m x plus c लिखो, वो दोनों पॉइंट्स को उसमें सेटिस्फाई कराओ, m और c की वैल्यूज आएंगी, वो हमारी इस जनरल इक्वेशन में पुट करके आ गई इक्वेशन। तरीके और भी बहुत हैं, तुमने भी शायद पढ़ा होगा। एक तरीका और होता है कि एक general point x comma y ले लो, इसके ऊपर शायद तुम लोग को कभी पढ़ाया गया हो, फिर लिख दो x minus two, sorry, y, y minus two upon x minus one is equal to eight minus two upon five minus one. शायद यही तुम बोलना भी चाह रहे थे दो मिनट पहले। There are many other ways to do that, but let's not get into that. हम लोग इस तरीके से इसको कर लिया करेंगे। जब भी मुझे दो पॉइंट्स के बीच में चाहिए तो y is equal to m x plus c, दोनों पॉइंट्स को सेटिस्फाई कराओ, m निकालो, c निकालो एंड डन। ओके हो गया। तो जल्दी से क्वेश्चन करके दो फिर मुझे, प्रैक्टिस करते हैं इसी चीज को, ठीक है। अच्छा बाय द वे, अगर कोई यहाँ पे सोच रहा है कि सर ऐसे कैसे ये स्लोप है टू, बड़ा आसान है देखना, बड़ा आसान है। इसको डिफरेंशिएट करना, dy by dx करना, इसका डिफरेंशिएट क्या क्या टू, जैसे इसका, इसका डिफरेंशिएशन क्या हुआ, dy by dx is equal to m। तो है, मतलब कोई मैंने बहुत ही कोई हाई फाई चीज नहीं बता दी कि m यहां स्लोप होती है, dy by dx है भाई m, तो स्लोप है बस अपने आप। तो नथिंग की मैंने कुछ कोई हाई फाई चीज नहीं बताई, it's a very basic and a very normal thing. Okay, anyways, uh, let's do a question. तो मेरे पास यहाँ पे let's say this is x, this is y, uh, 1 comma 7 and let's say 5 comma 2, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन। एंड तुमको समझ में आना चाहिए कि इस बार तुम्हारी स्लोप नेगेटिव निकल के आएगी, अपने आप देखना m नेगेटिव आ जाएगा, क्योंकि इस बार कैसा एंगल बनेगा, इनको ज्वाइन करोगे तो ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा x के साथ, ठीक है।
बन गई इक्वेशन, ये आनी चाहिए y is equal to minus five by four x plus thirty three by four. Check करो यार है, ठीक है, हाँ जी, बस अल्टीमेटली दोनों को सेटिस्फाई करा दो, बस कुछ नहीं है। y is equal to m x plus c, general form आ गई। पहले वन कॉमा सेवन को करा दो, सेवन इज इक्वल टू वन यहाँ पर डाल दो, मतलब m plus c number one, and number two क्या आएगा कि, uh, two is equal to five m plus c, second equation. तो यहाँ सॉल्व करोगे तो m तुम्हारे पास निकल के आना चाहिए minus five by four and c निकल के आना चाहिए थर्टी थ्री बाई फोर। हो गया, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। तो ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लिखनी आ गई अपने को। ओके ओके, ठीक है। सो कल वाली क्लास में हमने ग्राफ्स के बारे में समझा, ठीक है। तो ग्राफ्स में हमने ये देखा कि कैसे चेंज ऑफ द, मतलब रेट ऑफ चेंज निकालते हैं, मतलब Slope. Slope मतलब होता है differentiation of the graph, that is dy by dx, right. अगर मुझे velocity चाहिए फ्रॉम xt graph तो बेसिकली मुझे उसकी Slope निकालनी है। अगर acceleration चाहिए vt graph, अगेन मुझे उसकी Slope निकालनी है। यहाँ तक हमने कल डिस्कस किया था, स्ट्रेट लाइंस के बारे में समझा, y is equal to mx plus c, right. आज हम लोग उन्हीं ग्राफ्स को यूज करके हमारे मोशन के ग्राफ्स को study करेंगे। तो सबसे पहले हेडिंग बना लो, graphs of, graphs of uniform motion, graphs of uniform motion. तो हम लोग हर टाइप के मोशन के तीन ग्राफ्स बनाएँगे। एक होगा हमारा velocity वर्सेस टाइम, एक होगा पोजीशन वर्सेस टाइम और एक होगा acceleration वर्सेस टाइम। देखो होने को तो ग्राफ ऐसे तो velocity वर्सेस पोजीशन भी हो सकता है, लेकिन फॉर द टाइम बीइंग हम लोग बस टाइम के साथ ग्राफ्स बनाने वाले हैं, तीनों पोजीशन, velocity एंड acceleration. सबसे पहले यूनिफॉर्म मोशन। जब हम यूनिफॉर्म मोशन की बात करते हैं तो हमारी velocity क्या होती है उस केस में, कांस्टेंट, और आई कैन से कि जो acceleration होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है। This is the meaning of uniform motion, ठीक है। तो सबसे पहले अब सीधा सीधा ग्राफ्स बनाना स्टार्ट कर देते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो मुझे यहाँ पे तीन ग्राफ्स बनाने हैं, ठीक है जी। सबसे पहले मैं बनाने जा रहा हूं यहाँ पे acceleration वर्सेस टाइम का ग्राफ। जल्दी सोच के बता दो कि acceleration वर्सेस टाइम ग्राफ कैसा दिखना चाहिए। If I say acceleration is zero at all times, तो क्लियरली हमारा acceleration versus time graph should be the time axis itself, कि acceleration हमेशा कितनी होगी हमारी, जीरो। सबको समझ में आ गया कि at each point my acceleration is equal to zero। तो ये हमारा एक ग्राफ बन गया, that is straight line, that is axis itself, a is equal to zero। ठीक हो गया, इससे आसान तो कुछ नहीं हो सकता। अगला ग्राफ, अगला ग्राफ हम लोग बनाने जा रहे हैं velocity वर्सेस टाइम का। कैसा दिखेगा velocity वर्सेस टाइम का ग्राफ? स्लांटिंग दिखेगा,
Straight line.
straight line parallel to, not slanting नहीं होगी, एंगल पे नहीं होगी, parallel to time, because velocity क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट। सपोज मैं बोलता हूं कि मेरी velocity कांस्टेंट 10 मीटर पर सेकंड थी, तो at every point velocity should be equal to constant value. इसका मतलब क्या हुआ कि velocity तो बढ़ते जा रही है ना, वो थोड़ी ना होगा ग्राफ यहाँ पे। Simply we will say that the velocity is a constant value, तो हमारा ग्राफ ऐसा होगा।
होने को हमारा ग्राफ नीचे भी हो सकता है और it will be something like this. दोनों एक साथ नहीं बनाने, मतलब या तो ये होगा या फिर ये होगा। तो इ-, अगर ग्राफ ऐसा दिख रहा है तो मतलब velocity कैसी है तुम्हारी, पॉजिटिव, और अगर ग्राफ ऐसा दिख रहा है तो velocity कैसी है तुम्हारी, नेगेटिव। दैट इज velocity की नेगेटिव वैल्यू। समझ में आया? तीसरा ग्राफ, तीसरा ग्राफ बनाते हैं जल्दी से। तीसरा ग्राफ बना रहे हैं x versus time, position versus time का graph. Now how will the position versus time graph look like? It will be a linear graph, जैसा तुम अभी बोल रहे थे, एक एंगल के ऊपर होने वाला, ठीक है जी। तो ये एक ऐसी लाइन बनेगी। क्यों? देखो सिंपल सी बात है, velocity कांस्टेंट है हमारा यूनिफॉर्म मोशन। velocity कैसे मिलती है मुझे xt ग्राफ की स्लोप से, मतलब स्लोप क्या रहनी चाहिए, कांस्टेंट रहनी चाहिए। तो अगर स्लोप कांस्टेंट रहनी चाहिए तो कैसा ग्राफ बनेगा, स्ट्रेट लाइन। अब तुम्हारे दिमाग में एक सवाल होगा कि सर ओरिजिन से पास करवाना है कि नहीं करवाना है, वो तो डिपेंड हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। ये और ये, ये स्टार्टिंग पॉइंट क्या बताता है, ये बताता है कि टाइम इज इक्वल टू जीरो पे तुमने अपना मोशन कहां से स्टार्ट किया। मान लो मेरा घर ओरिजिन है, अगर आज मैं सेंटर पे आया हूं, अगर अपने घर से आया हूं तो मैं ओरिजिन से स्टार्ट कर दूंगा। क्या पता मैं पहले ही अपनी किसी दोस्त के घर पे बैठा था, तो मैं अगर दोस्त के घर से यहाँ पे आ रहा हूं तो I would say कि मैं यहां से किसी और पोजीशन से स्टार्ट किया। तो starting point can be anything, it can be some, it can be origin और it can be some other x naught, कि किसी स्टार्टिंग पोजीशन कुछ और है। समझ में आ गया? तो और इसकी जो स्लोप जब तुम निकालोगे, slope will give you what, velocity. और स्लोप कांस्टेंट है, स्ट्रेट लाइन है, तो obviously velocity is a constant velocity. और स्लोप यहाँ पे कैसी स्लोप दिख रही है तुमको, पॉजिटिव, तो मतलब velocity कैसी है इसके ऊपर, पॉजिटिव। समझ में आ रहा है? मतलब ये हुआ कि ग्राफ होने को ऐसा भी हो सकता था, डिपिंग भी डाउनवर्ड्स की तरफ भी जा रहा हो सकता था। अगर ग्राफ ऐसा होता, ये भी हमारा स्ट्रेट लाइन मोशन का ग्राफ है, ठीक है। तो this is also a, this is also a uniform motion का ग्राफ, लेकिन यहां पे फर्क क्या है, there velocity is going to be negative quantity as slope is negative. हाँ, क्योंकि ऑब्ट्यूज एंगल बन गया, ये angle with the x axis एक ऑब्ट्यूज एंगल बन गया, तो स्लोप क्या आ जाएगी, नेगेटिव। ठीक हो गया? तो तुमको इस बार tan ऑफ थीटा चाहिए होगा। तो इसको ना ऐसा, ऐसा बोल सकते हो कि या तो तुम, अब तुमको इसकी स्लोप चाहिए तो तुमको इसका tan थीटा चाहिए, और इसका tan theta will be a negative value, तो या तो इसका tan थीटा बोलो या ऐसा बोलो minus of this tan theta चाहिए। Tan 180 minus theta is equal to minus tan theta होता है, है ना। चलो इस चीजों पे तो आएंगे अभी। तो I hope this thing is clear to everyone. तो यहां पे जो हमारी स्लोप है ये एक नेगेटिव क्वांटिटी हो जाएगी, जिसके चलते we will say velocity is negative.
तो इतनी सी चीज समझ में आ गई है मुझे कि Acceleration-Time Graph हमारा टाइम, टाइम एक्सिस इटसेल्फ हो जाएगा बिकॉज acceleration जीरो, velocity constant, या ऊपर होगा तो velocity पॉजिटिव, नीचे है तो velocity नेगेटिव। एंड तीसरा एक्सटी ग्राफ, अगर हमारा यूनिफॉर्मली बढ़ते जा रहा है, मतलब स्ट्रेट लाइन अगर ऊपर की तरफ जा रही है तो velocity पॉजिटिव, यहां पे नीचे की तरफ आ रही है velocity negative. Is it clear? And इस चीज का ध्यान रखना। अच्छा, हम लोग हमेशा टाइम एक्सिस को ही क्यों मैं एक्स एक्सिस पे रख रहा हूं, टाइम को क्यों रख रहा हूं एक्स एक्सिस पे? बिकॉज तुमने एक चीज पढ़ी होगी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, independent variable and dependent variable, ये वर्ड यूज किए हैं तुम लोगों ने कभी? नहीं यूज किए। हम हमेशा ऐसा बोलते हैं कि जो एक्स के ऊपर जो होता है वो इंडिपेंडेंट क्वांटिटी यूजुअली हम लोग बनाते हैं। तुम देखो, टाइम एक ऐसी क्वांटिटी है जो कि इंडिपेंडेंट है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि तुम मूव कर रहे हो, तुम यूनिफॉर्म मोशन है तुम्हारा, नॉन यूनिफॉर्म है, या तुम्हारी पास यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है, तुम्हारी velocity कैसे चेंज हो रही है, कैसे acceleration चेंज हो रही है, तुम घर पे सो रहे हो या फिर मूव कर, whatever, it does not care at all. तो टाइम एक ऐसी चीज है वो अपना चलता जाता है, चलता जाता है, चलता जाता है, चलता जाता है। टाइम के ऊपर बाकी चीजें डिपेंड करती है कि टाइम के साथ तुम्हारी पोजीशन कैसे चेंज हो रही है, तुम्हारी velocity कैसे चेंज हो रही है, तुम्हारी acceleration कैसे चेंज होती है। तो जो इंडिपेंडेंट क्वांटिटी होती है उसको हम लोग हमेशा एक्स एक्सिस पे बनाते हैं, और जो डिपेंडेंट क्वांटिटीज होती हैं उनको हम लोग वाई। हाँ, अगर कोई ऐसी क्वांटिटीज है दोनों ही डिपेंड कर रही है तो ठीक है, उसको हम लोग बना देंगे जिसके ऊपर मर्जी बना लो, एक्स एंड वाई के ऊपर। बट द पॉइंट इज कि टाइम जब भी आ जाता है ना, टाइम वाला ग्राफ हमेशा हम लोग टाइम को ट्राई करते हैं एक्स एक्सिस के ऊपर लेने की। समझ में आ गया सबको ये वाली जो बात है? ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास एक्स टी ग्राफ। किसी को यहां तक कुछ भी पूछना है? एंड अगेन ये जरूरी, अच्छा अब कभी भी ना ग्राफ को दूसरा क्वाड्रेंट और तीसरे क्वाड्रेंट में कभी नहीं बनाना ग्राफ। क्यों नहीं बनाना? क्यों, क्यों ऐसा बोल रहा हूं? कभी भी ग्राफ सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में नहीं बनेगा। क्यों? टाइम कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। Time negative does not make sense. यहां पे वो एडी बीसी वाला कंसेप्ट नहीं लगेगा, ठीक है, बिफोर क्राइस्ट आफ्टर के नेगेटिव में चलो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कोई नेगेटिव का कंसेप्ट नहीं है यहाँ पे टाइम का, राइट। एंड ग्राफ इधर इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट हो सकता है तुम्हारा, इधर इन द फोर्थ क्वाड्रेंट। अगर वीटी ग्राफ बना रहे हो, एक्सटी बना रहे हो, एटी, अगर टाइम एक्स एक्सिस के ऊपर। क्लियर हो गया? अब ये ग्राफ होने को यहां पे भी हो सकता है, क्योंकि हो सकता है मैं नेगेटिव पोजीशन से स्टार्ट कर रहा हूं, मैं हो सकता है मैं घर से भी पीछे से आ रहा हूं आज, आई कैन बी कि मैं बहुत पहले से पीछे से आ रहा हूं, तो नेगेटिव भी हो सकता है x, so that is not a concern. I hope यहां तक सबको क्लियर है। यूनिफॉर्म मोशन के ग्राफ्स क्लियर हैं? अब आ जाओ next, graphs of uniformly accelerated motion. Graphs of uniformly accelerated motion.
तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन में हमारी acceleration क्या हो जाएगी? Constant. पिछले वाले में velocity constant थी, इस बार acceleration constant. तो जो ग्राफ हमारा पिछले बार वीटी ग्राफ बना था ना, वो इस बार हमारा क्या बनेगा? एटी ग्राफ बन जाएगा। तो अब एटी से स्टार्ट कर देते हैं। First graph,
Sir, the velocity will be varying uniformly.
What? Yes, very velocity will be varying uniformly. यहाँ पे velocity will be varying uniformly कि velocity uniformly बढ़ेगी इस बार, समझ में आया? तो अगर मैं यहाँ पे एटी ग्राफ बनाता हूं तो acceleration मेरी कांस्टेंट होनी चाहिए। अगेन अब दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं acceleration की, इधर acceleration can be positive और acceleration can be negative. Acceleration मतलब रिटार्डेशन। तो बिल्कुल जैसे वीटी ग्राफ बनाया था, इस बार एटी ग्राफ बन जाएगा बिकॉज इस बार acceleration कांस्टेंट है। चलो भाई अब बताओ जल्दी से वीटी ग्राफ कैसा बनना चाहिए। वीटी ग्राफ कैसा बनना चाहिए? इस बार हमारी velocity इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, चेंज होगी, पर चेंज होगी यूनिफॉर्मली। ऐसा नहीं कि कभी ज्यादा बढ़ गई, कभी कम बढ़ गई, कभी ज्यादा बढ़ गई, बेसिकली यूनिफॉर्मली बढ़ती जाएगी। ठीक है, ये समझ में आ रहा है सबको कि यूनिफॉर्मली बढ़ेगी। अगर बढ़ेगी तो यूनिफॉर्मली बढ़ेगी, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल इक्वल बढ़ेगी, राइट? तो एक स्ट्रेट लाइन बननी चाहिए। और इसी चीज को हम लोग इसको बता सकते हैं using simple equation. I can say हमें पता है v is equal to u plus at. जब हम यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन की बात करते हैं वो सारी इक्वेशंस लगा सकते हैं ना, v is equal to u plus at, s is equal to ut plus half at square, v square minus u square is equal to as, और दो तीन और लिखवाई थी मैंने, वो सब लगा सकते हैं। अब इसके अकॉर्डिंगली अब तुम ये समझो, ये v कौन सी एक्सिस के ऊपर है? Y के ऊपर। टाइम कौन सी एक्सिस पे है? X axis. क्या ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लग रही है तुमको? बिल्कुल है। कल हमने क्या पढ़ा था, जनरल इक्वेशन क्या होती है? Y is equal to m x plus c. यहां पे m का काम कौन कर रहा है? A।
और पता भी है यार हमको कि जो Slope होती है, m जो Slope होती है वो कहां से मिलती है, क्या मतलब Slope क्या देती है हमको ग्राफ की, acceleration देती है। तो इस ग्राफ की acceleration क्या होगी, पॉजिटिव, क्योंकि Slope क्या है, पॉजिटिव। सबको समझ में आई ये बात? और यहां पे u किसका काम कर रहा है, इंटरसेप्ट c का। तो मतलब हमने की, और लॉजिकल है ऑब्वियसली, मैं तुमको बोलता हूं कि मेरा ग्राफ है ये, टाइम इज इक्वल टू जीरो के ऊपर अगर मैं रेस्ट से स्टार्ट करूंगा u जीरो से, तो मैं ओरिजिन से बनाता ग्राफ को, पर अगर मेरे पास पहले से ही कुछ इनिशियल velocity है तो मैं किसी इनिशियल velocity u से स्टार्ट। समझ में आ रहा graph? This u may be zero, हो सकता है ओरिजिन से पास करे, हो सकता है ना करे, मैंने एक जनरल कुछ u दे के इसको ग्राफ बना के, तो this graph may be from origin और may not be from origin. And similarly this graph may be an increasing graph, it may be a decreasing. फर्क क्या हो जाएगा सेकंड केस में, क्या हो जाएगा अब, that acceleration will come out to be equal to negative quantity. क्यों? क्योंकि जो Slope है इस लाइन की क्या है, नेगेटिव। समझ में आ गया? और एक कैसे समझ में आया स्ट्रेट लाइन है? या तो ऐसा बोल लो कि हमको पता है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल होना चाहिए, या तो ऐसे समझ लिया, या मैं ऐसा समझ लेता हूं कि मुझे पता है acceleration Constant है, और acceleration अगर कहां से मिलती है वीटी ग्राफ से, Slope से। Slope Constant का मतलब क्या है, वो एक स्ट्रेट लाइन है। या तीसरा एक्सप्लेनेशन क्या बोल लो कि हमको पता है v is equal to u plus at, ये कौन सी इक्वेशन है ये हमारे पास, स्ट्रेट लाइन की। अगर ये टी स्क्वायर होता तो फिर क्या होता, पैराबोला। टी क्यूब होता तो बोल देते क्यूबिक फंक्शन है। तो हमेशा इक्वेशन से तो आइडिया लगेगा ना कि स्ट्रेट लाइन है कि पैराबोला है या फिर कुछ और है, तो यहां देख के मुझे समझ में आएगा। तो बड़े तरीके हैं, एक तो सिंपली बोल दिया कि हाँ भाई हमें पता है यूनिफॉर्मली बढ़ती है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल इक्वल चेंज आता है, या हमने बोल दिया कि Slope जो है वो कांस्टेंट होनी चाहिए इसकी, तो स्ट्रेट लाइन है, या हमने इक्वेशन को देख लिया। Is it clear? तीसरा और फाइनल ग्राफ जल्दी से बना देते हैं, एकदम सिंपल। अब बना रहा हूं मैं पोजीशन वर्सेस टाइम का ग्राफ। नाउ क्या शेप बननी चाहिए, अब मुझे इतना पता है भाई, देखो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर नहीं होने वाला इस बार, इस बार तो हमारा डिस्टेंस कवर बढ़ता ही जाएगा, है ना। हमने एग्जांपल भी देखा, मान लो मैं ऊपर छत से एक बॉडी फेंकता हूं, पहले एक सेकंड में, अगले, फिर अगले एक सेकंड में, फिर अगले एक सेकंड में, फिर अगले एक सेकंड में जो डिस्टेंसेस कवर्ड होते थे, क्या रेशियो थी, one is to three is to five is to seven. मतलब इक्वल इंटरवल्स में क्या इक्वल डिस्टेंस कवर हो रहा है? नहीं। तो क्या इक्वल इंटरवल्स में इक्वल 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 चलता जाएगा? नहीं। क्या होगा इस बार, एक कर्व बन के आएगा कि हर एक सेकंड में पिछली बार ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा डिस्टेंस कवर होते जा रहा है, तो एक कर्व बन के आएगा।
और वो कर्व क्या होगा? एक पैराबोला बने। पर ये कैसे बताएं, इक्वेशन देखनी पड़ेगी। अगेन कौन सी इक्वेशन देखें? कोई ऐसी इक्वेशन बता दो दो तीनों में से जिसमें तुम्हारे पास x वर्सेस t आता हो, s वर्सेस t आता हो, या फिर s is equal to ut plus half. अच्छा, s का मतलब क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मतलब final position minus initial position. मैं इसको बोल सकता हूं x माइनस x नॉट, ऐसा बोल दूं ना भाई। Final, final position x is equal to जितनी पहले पोजीशन थी that is x naught plus उसके अंदर जो डिस्प्लेसमेंट हुई है that is ut plus half at square. अब मुझे खुद देख के बताओ कि टाइम हमारा एक्स एक्सिस पे है, एक्स हमारा वाई एक्सिस पे है, तो ऑब्वियसली हमारी पैराबोलिक रिलेशनशिप आ गई ना, टाइम स्क्वायर के ऊपर डिपेंड कर रहा है एक्स, जो एक्स है ये टाइम स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है, तो क्या बनना चाहिए? पैराबोला। अब पैराबोला या तो यहां से स्टार्ट करके ऐसा बना दो, बस पैराबोला होना चाहिए, या फिर मैं पूरा पूरा अभी के लिए बना देता हूं कि एक पैराबोला होगा। बट अगेन पैराबोला भी दो तरीका का होता है, अपवर्ड पैराबोला और, ठीक हो गया। What is the difference between both these parabolas? Upward parabola जब मैं बोलता हूं, इसका मतलब होता है कि जो हमारा टी स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो क्या होना चाहिए? पॉजिटिव। ए, ए का रिप्रेजेंट करता है acceleration, मतलब जब भी ग्राफ ऐसा दिखेगा तो मतलब acceleration क्या है? पॉजिटिव। और जब भी ग्राफ ऐसा दिखेगा मतलब acceleration क्या है? नेगेटिव। समझ में आ गया?
सर हमारा सर जो ग्राफ होता है वो फर्स्ट एंड फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर रहता है, तो सर पैराबोला सर ऐसे भी तो बन सकता है।
हाँ जी, कौन से वाला पैराबोला?
और सर उसका मुझे नाम सर वो कॉनिक सेक्शंस के अंदर आता है वो।
करेक्ट। तो देखो ए हो गया अपवर्ड, ए हो गया डाउनवर्ड। इसका कहना है कि सर क्या ये वाला पैराबोला भी बन सकता है? नहीं बनता। ये वाला पैराबोला तब बनता अगर तुम्हारा टाइम एक्स स्क्वायर के ऊपर डिपेंड करता। समझ आया? यहां पे एक्स, इनका मतलब होता है x depends on time square. ये वाली शेप या फिर ये वाली शेप का मतलब होता है time depends on x square, कि ये अगर इसके टी स्क्वायर पे डिपेंड करता है तो अपवर्ड या डाउनवर्ड होता है। जब ये इसके एक्स स्क्वायर पे डिपेंड करता है तो क्या बनता है हमारा राइटवर्ड या फिर लेफ्टवर्ड पैराबोला। पर यहाँ पे इक्वेशन क्या बोलती है कि एक्स डिपेंड कर रहा है टी स्क्वायर, तो दो ही ऑप्शन है हमारे पास, इधर अपवर्ड और डाउनवर्ड। ये मैथ्स वालों को करने दो ना, अपने को क्या लेना जैसे। अरे डिपेंड मतलब एक रिलेशनशिप, बेसिकली एक रिलेशनशिप है कि हमारी, छोड़ दो ना इस चीज को। क्या ओरिजिन से क्या हो सकता है भाई, वो तो मेरे पे है ना, मैं कहाँ घर कहाँ निकला, मैं अपने घर से निकला कि कहीं और से निकला, तो graph can obviously start from origin. कल जैसे मैंने बनाया ये ग्राफ, ये पैराबोला ही तो है, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट, वो तो कहीं से भी स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। सबको क्लियर हुआ? तो ये हमारी शेप होती है पैराबोला की, अ, एक्सटी ग्राफ की, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन।
अच्छा, अब हमारे किसके ग्राफ्स बचे हैं? यूनिफॉर्म मोशन के कर लिए, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड के कर लिए, अब किसके बचे हैं? पर नॉन यूनिफॉर्म के कैसे बनाओगे ग्राफ्स? क्या, क्या ग्राफ बनाओगे उसका? कुछ हिसाब किताब तो है नहीं ना इसमें। तो एक पैटर्न ग्राफ में एक मतलब पैटर्न है ना कि भाई, भाई एक स्ट्रेट लाइन फॉलो होगी, यहाँ स्ट्रेट लाइन से बढ़ेगा, एक पैराबोला बनेगा, उसमें कोई हिसाब किताब नहीं है। तुम्हारी कभी velocity 40, कभी 50, कभी 70, कभी माइनस दस, कभी कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग, कोई शेप ही नहीं है, कोई फिक्स्ड, कैसे बना दूंगा उसको? वो तो जब वैल्यूज आएंगी तो उसको देख देख के बनाते जाऊंगा, हाँ भाई यहाँ पे इतना था, यहाँ पे इतना था, ऐसे जो भी बन गया सो बन गया। तो मतलब ऐसे कोई फिक्स्ड शेप नहीं है कि मैं बोलूंगा नॉन यूनिफॉर्म के, तो नॉन यूनिफॉर्म के कोई फिक्स्ड डायग्राम्स नहीं बनते। उसको सॉल्व करने का, उसको एनालाइज करने का हमारा कंप्लीटली डिफरेंट तरीका होगा। हम इंटीग्रेशन सीखेंगे उसको करने के लिए, बट अभी उसको एक दो लेक्चर्स बाद के लिए छोड़ते हैं। अब हम लोग थोड़ा कुछ और काम करते हैं। लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड पहले अभी तक हमने क्या डिस्कस किया। हमने यहां पे ये डिस्कस किया कि मेरे पास एक्स वी ए तीन क्वांटिटीज होती हैं, पोजीशन, velocity, acceleration. अगर मुझे पोजीशन से velocity पे पहुंचना है तो आई विल सिंपली डू, इसका क्या, क्या कर सकते हो, डिफरेंशिएट, डिफरेंशिएट कर लो, या फिर सेम चीज को कैसे हम पता निकालते हैं हम लोग, slope. Slope of X T graph will give me velocity. And similarly तुमको velocity से acceleration चाहिए तो velocity को क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन, और I can say slope of VT graph निकाल लो, वो तुमको क्या देती है, acceleration. इवेंचुअली मुझे ये चीज समझ में आई कल कि differentiation that is dy by dx तुमको slope बताता है, ये समझ में आएगा। अब इसी का ना एक रिवर्स होता है, डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है इंटीग्रेशन, कि अगर तुम किसी चीज को डिफरेंशिएट करके कुछ बना रहे हो, अगर तुमको वापस उसी क्वांटिटी पे जाना है तो उसको इंटीग्रेट कर दो। कि जैसे मैं तुमको बोलता हूं कि मेरे पास ना, अब इंटीग्रेशन देखो अभी सिखाऊंगा, बाद में सिखाऊंगा, अभी पूरा अभी सिखा नहीं रहा हूं, जस्ट तुमको एक आइडिया दे रहा हूं कि एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट करो कितना आता है, टू एक्स। मैं तुमको कभी बोलूं कि टू एक्स को इंटीग्रेट करो तो वापस कितना बन जाएगा, X square. सिखाऊंगा कैसे होगा आपको, लेकिन ये आ जाएगा। तुमको मैं बोलता हूं कि साइन एक्स की डिफरेंशिएशन क्या होती है? कॉस एक्स। तो मैं तुमसे पूछूं कॉस एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है? Sine. E to the power x की डिफरेंशिएशन सेम ही होती है और इंटीग्रेशन भी इसलिए सेम रह जाती है। लॉग एक्स की डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स और वन बाई एक्स की इंटीग्रेशन लॉग। तो ये सब चीजें हमारे पास होती हैं। तो इंटीग्रेट कर दो, तुम उल्टा कर दो काम, ठीक है। तो जैसे डिफरेंशिएशन करनी है तो वो क्या बताता है तुमको? Slope बताता है। अच्छा सर, इंटीग्रेशन भी कुछ ना कुछ तो बताता होगा ग्राफ के बारे में। एक्चुअली वो ग्राफ का एरिया बताता है। सर एरिया ना हमने देखा हुआ है, हमको याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा कि जब हम लोग वीटी ग्राफ का एरिया निकाला करते थे नाइन्थ क्लास में, वो हमको डिस्प्लेसमेंट दिया करता था। कराए हैं हमको ऐसे क्वेश्चन, याद है कि एरिया अंडर द ग्राफ से हमको वीटी मिलता था। एक्चुअली वही तो थी सारी कहानी कि velocity को एरिया किसका, area under which curve, AT, acceleration time का तुम एरिया निकालोगे तो क्या देगा? Velocity. सिमिलरली अगर तुम velocity को इंटीग्रेट करोगे और इन अदर वर्ड्स आई से कि मैं एरिया अंडर वीटी ग्राफ निकाल दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा? एक्स मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। Rather I should say change in position मिल जाएगी, डिस्प्लेसमेंट। मुझे एक्स नहीं बोलना चाहिए, मुझे चेंज इन एक्स बोलना चाहिए। इनफैक्ट यहां पे भी एरिया ना मुझे, मुझे velocity नहीं देगा, चेंज इन velocity देगा, क्योंकि हो सकता है ना मेरे पास पहले से ही कुछ velocity है, इसलिए वो चेंज इन velocity देगा। वो आ रहे, आ रहे हैं उन चीजों के ऊपर, बट मुझे इतना चीज समझ में आई है कि एक्स वी ए, आज सुबह कोई पूछ रहा था कि सर क्या acceleration को फर्दर डिफरेंशिएट करने से भी कुछ मिलता है? बिल्कुल मिलता है, ऑल्दो वो तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, उसको हम लोग जर्क बोलते हैं, डिफरेंशिएट झटका बेसिकली जो हम वर्ड यूज करते हैं कि एक जर्क फील हुआ, झटका, और जर्क को ऑब्वियसली इंटीग्रेट करके एरिया, और तुम्हारे काम का नहीं है ये, ठीक है। पर शायद तुमने एक वो देखी होगी, एक ना दिखा बताता हूँ, जैसे एक, एक चीज समझो, वैसे चलो है नहीं है सिलेबस का पार्ट, जर्क, जर्क वर्ड कभी यूज नहीं होगा तुम्हारे दो साल में, but still, uh, let's try to understand one thing. जैसे हम x को, ये v को क्या बोल, बोलते हैं हम लोग, v को हम लोग बोलते हैं v is also equal to dx by dt, ऐसा ही लिखते हैं ना। और a को हम लोग क्या लिखते हैं, a को हम लोग लिखते हैं dv by dt, और you can write the same thing as d square x by dt square. यही हुआ ना, मतलब कि x को दो बार डिफरेंशिएट करके a पे पहुंच गए, या फिर v को एक बार डिफरेंशिएट करके इस पे पहुंच गए। सिमिलरली जर्क को हम लोग क्या लिख सकते हैं, या तो लिख सकते हो dA by dt, या तुम इसी चीज को लिख सकते हो d square v by dt square की velocity को दो बार डिफरेंशिएट करके, या फिर एक्सेल x को कितने बार डिफरेंशिएट करके, तीन बार। तुम इसको ऐसा भी लिख सकते हो d cube x by dt cube.
ठीक है, तो एक टी शर्ट बड़ी फेमस है इस, इस ना, ऐसे शायद तुमने देखा भी होगा, उसमें ना टी शर्ट पे, टी शर्ट के ऊपर एक स्लोगन ऐसा लिखा होता है, don't be a D cube X by D T cube. देखिए वो टी शर्ट नहीं, जैसे वो एक सुशांत सिंह राजपूत जैसे एक्टर था, उसके, उसकी टी शर्ट उसने भी पहन रखी, मैरून सी कलर की वो टी शर्ट पहनी हुई थी उसने, बड़ी फेमस उसकी वो टी शर्ट, तो उस पर लिखा हुआ है don't be a D cube X by D T cube. Anyways, मतलब समझे? हाँ ठीक है, ये एक बड़ा फेमस, फेमस है। तो anyways, uh, let's come back, we don't need this quantity, I am just हटा रहा हूँ यहाँ से। समझ में आया सबको? ठीक है, ये भी एक्स्ट्रा चीजें हैं, इसको भी हटा देता हूँ, we don't need that right now. Okay, क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? तो अब मैं ना थोड़ा एरिया के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। अगेन इंटीग्रेशन से निकाल सकते हो तुम एरिया, बट मैं उस इंटीग्रेशन को बाद में लेके आऊंगा अभी पिक्चर में। अब मैं सिर्फ एरिया की बात करता हूँ। एरिया तो तुम कर ही लेते हो, लेंथ इनटू ब्रेथ। ट्रेपीजियम का क्या होता है फिर? Half into sum of base plus into height, right? ये सब तो कर लोगे। ट्रायंगल का हाफ बेस हाइट, राइट? इतना सही एक्सपेक्ट करता हूँ अभी मैं तुमसे। अ, चलो तो मान लेते हैं सिंपली यूनिफॉर्म मोशन पे वापस आ जाते हैं। तुमको मैं बोलता हूँ यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन में तुम्हारे पास एक ही फॉर्मूला होता है, distance is equal to speed into time. तो सिंपली हमने यूनिफॉर्म मोशन देखा यहाँ पे, ये रहा यूनिफॉर्म मोशन। अब तुमसे मैं बोलता हूं कि स्पीड इनटू टाइम, तुम्हारा ये ग्राफ बना था वीटी ग्राफ, तो अगर मैं तुमको बोलता हूं यूनिफॉर्म मोशन है, this is time, this is velocity, obviously your graph is going to be something like this, ये तुम्हारा ग्राफ होगा। तो मान लेते हैं हमको दे रखा है कि हमारा जो पार्टिकल है वो we not की स्पीड पे, तुम 10 ले लो, 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे 5 घंटे के लिए let's say T naught hours तक मूव करता रहता है। तो एक ही फॉर्मूला है तुम्हारे पास डिस्टेंस निकालने का, कितना डिस्टेंस निकल के आएगा, और स्ट्रेट लाइन मोशन में मान के चल रहा हूं तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम ही बात है, तो डिस्टेंस कितना निकल के आएगा यहां से, स्पीड इनटू टाइम। स्पीड कितना है, V naught into T naught. ये V naught into T naught actually दे क्या रहा है तुमको यहाँ पे, area, V naught into T. समझ में आ गया सबको? तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगर तुमको किसी भी वीटी ग्राफ को यूज करके, एक्चुअली वो displacement, I would use the better word over here, but इस केस में क्योंकि हमारी velocity कांस्टेंट velocity है, सेम डायरेक्शन में जा रहा है, तो it does not, did not matter. तो जो डिस्प्लेसमेंट अगर तुमको निकालनी है तो तुम सिंपली क्या कैलकुलेट कर सकते हो, एरिया अंडर वीटी का। सबको समझ में आ गया? दैट इज स्पीड, जितनी स्पीड है multiply by time, area under VT curve actually gives you displacement. यही तो हमने अभी लिखा थोड़ी देर पहले कि अगर तुमको वीटी ग्राफ गिवन है, तुमको उससे डिस्प्लेसमेंट पे जाना है, चेंज इन पोजीशन पे जाना है, पोजीशन पे नहीं, चेंज इन पोजीशन मतलब डिस्प्लेसमेंट पे जाना है, तो क्या निकाल दो उसका area under VT. Under VT curve का मतलब होता है कि वो जो लाइन है वो टाइम वाली एक्सिस के साथ कितना एरिया बना रही है। क्लियर हुआ?
सिमिलरली मैं बोलता हूं फिर से मेरे पास एक वीटी ग्राफ है, तो मैंने ना यूनिफॉर्म मोशन परफॉर्म किया तीन बार। पहले मैंने किसी v1 की स्पीड पे, फिर मैंने कुछ v2 की स्पीड पे, फिर मैंने कुछ लेट्स से v3 की स्पीड पे, ठीक है जी। दैट इज कि पहले मेरी स्पीड कुछ v1 थी, फिर मेरी स्पीड चेंज होके v2 हो गई, फिर मेरी स्पीड चेंज होके v3 हो गई। मतलब पहला मैंने कितना, कितना डिस्टेंस लिया, लेट्स से t1 टाइम इतने v1 की स्पीड पे मूव किया, t2 टाइम मूव किया v2 की स्पीड पे, और t3 टाइम मूव किया v3 की स्पीड पे। अब तुमसे मैं पूछूं what is the total distance travelled by me, तो पता भी है तुमको, मैं तुमको सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं कि मैं एक घंटे के लिए 10 की स्पीड पे जाता रहा, फिर अगले दो घंटे के लिए 20 की स्पीड पे जाता रहा, टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया? तुम बोलोगे सर टेन इंटू वन, पहले आपने 10 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया, फिर ट्वेंटी इंटू टू आपने 40, तो 10 प्लस 40 50 हो गया। तो सिंपल हम कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं उसको ग्राफ से? ग्राफ से हम सिंपल इतना बोल रहे हैं कि जी मुझे तो सिर्फ एरिया चाहिए, this area plus this area plus this area, मतलब एरिया अंडर द कर्व निकाल दूंगा तो मुझे मेरा टोटल डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगी, that is delta x is equal to V one T one plus V two T two plus V three T three, as simple as that. बढ़े आगे, चलो अब एक क्वेश्चन करते हैं। अब ना ग्राफ के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात तुमको समझानी है मैंने। ये देखो, तो मुझे एक सिचुएशन दे रखी है कि मान लो मैं ए से अपना मोशन स्टार्ट करता हूं और मैं दो घंटे के लिए ट्रैवल करके बी पे पहुंचता हूं, ठीक है जी। टू आवर्स लग जाते हैं मुझे ए से बी पहुंचने में, मुझे ए से बी पहुंचने में लग जाते हैं टू आवर्स, ठीक है जी।
तो ए से बी पहुँचने में लगे दो घंटे, और जो मेरी स्पीड थी यूनिफॉर्म स्पीड थी, तो v was equal to 60 kilometre per hour and for how much time, 2 hours. तो मुझे डिस्टेंस एक तरीके से बता दिया कितना डिस्टेंस है, 120 किलोमीटर। फिर मैं बी से सी वाप-, मैं फिर बी से ना वापस आने लगता हूं, मैं उल्टे डायरेक्शन में मुड़ जाता हूं और फिर यहां से वापस आना स्टार्ट कर देता हूं। मैं एक घंटे के लिए वापस आता हूं at some different speed, 1 hour के लिए मैं वापस आता हूं at a speed of 70 kilometre per hour, और मैं वापस कहां पे आ जाता हूं, किसी एक सी पॉइंट के ऊपर वापस आ जाता हूं, उसी रास्ते पे मैं वापस आता हूं, लेकिन मैं पूरा रास्ता वापस नहीं आता, मैं सी पे आ जाता हूं। ठीक है, अब अगर मैं तुमसे पूछता हूं कि मेरी भाई टोटल डिस्टेंस कितना है मेरा कवर्ड, क्या जवाब दोगे मुझे? 120 प्लस 70 दैट इज 190 किलोमीटर्स। और मैं तुमसे पूछता हूं कि मेरी डिस्प्लेसमेंट कितनी है, तो क्या जवाब दोगे? 50। 120 उधर गए, 70 वापस आ गए, कितना रहेगी डिस्प्लेसमेंट? 50। अब यही चीज को हम लोग ग्राफ पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो ग्राफ देखना इसका कैसा बनेगा। तो ग्राफ पे मैं ये डिस्कस करना चाह रहा हूं कि मुझे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग कैसे शो होंगी, how to see from the graph कि कब मुझे डिस्टेंस है, कब मेरी डिस्प्लेसमेंट है। अब अभी तक हमने ये नहीं ना डिस्कस किया कि ग्राफ हमको क्या दे रहा है, एरिया क्या दे रहा है अपने को, वो अभी हमको डिस्कस करना है। तो इफ आई से कि मेरे पास ये टाइम वर्सेस velocity ग्राफ, इसका बना के दिखाना कैसे बनाओगे, तो आई थिंक सबको समझ में आना चाहिए कि इसका ग्राफ सर ऐसे बनेगा। आप देखो कि पहले आपकी velocity 60 किलोमीटर रहती है कुछ देर के लिए, ठीक है जी, मान लो आपकी velocity यहाँ पे 60 किलोमीटर रही फॉर सम टाइम, 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, कितनी देर के लिए? 2 आवर्स के लिए, तो 2 घंटे के लिए 2 आवर्स, ये आवर्स में ले रहा हूं मैं टाइम को, ठीक है जी, और ये किलोमीटर पर आवर में। फिर आपकी उसके बाद velocity चेंज होके कितनी हो जाती है? 70। 70 बोलना चाहिए कि माइनस 70 बोलना चाहिए? माइनस 70। ये फर्क है। इस बार जो तुम्हारा ग्राफ है ना वो नीचे चला जाए। क्या सबको ये बात समझ में आई कि इस बार जो हमारा ग्राफ है वो नीचे चला जाएगा, तो ग्राफ को तुम्हें ऐसा बनाना पड़ेगा। तो यू विल से कि योर velocity इज माइनस सेवेंटी। कितनी देर के लिए? 1 घंटे के लिए, मतलब t is equal to 3 hours तक तुम करते जाओ। अब मैं अगर तुमको बोलूंगा कि एरिया अंडर द ग्राफ निकालो, तुम बड़े आसानी से बोल दोगे सर ये आ गया area under the curve, this as well as this, ये एरिया।
सर अब इसको देख के आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कैसे पता चलेगा? अब ये एरिया को ना मैं हमेशा लिया करूंगा पॉजिटिव वैल्यू, जो भी एरिया मेरा अबव द एक्सिस होगा that would be taken as positive, and ये एरिया कितना आ गया नेगेटिव, कितना माइनस, सही है। अगर तो तुमको निकालनी हुआ करेगी डिस्प्लेसमेंट, अगर तो डिस्प्लेसमेंट पूछी जाए तो जो एरियाज हैं उनको ऐड कर दो, मतलब यहां पे लिखोगे 120 plus minus 70 which will be equal to 50 kilometres. समझ में आया? लेकिन अगर तुम्हें डिस्टेंस निकालना है ना तो तुम्हें पहले दोनों एरियाज को अपनी तरफ से एक पॉजिटिव वैल्यू बनानी होगी कि मॉड लगा दिया करो दोनों तरफ। चलो 120 का मॉड तो सेम ही रहेगा, माइनस 70 का भी क्या लगा दो मॉड। मॉड का मतलब होता है एब्सोल्यूट वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू। तो ये कितना बन जाएगा टोटल 190, 120 प्लस 70, 190 kilometre. This is the difference कि जब भी हमारा ग्राफ बिलो द टाइम एक्सिस चला जाए तो जो नीचे वाला एरिया बनता है उसको नेगेटिव लेके चलना है। डिस्टेंस के लिए जस्ट वैल्यूज वैल्यूज ऐड कर दी, पॉजिटिव पॉजिटिव वैल्यूज ऐड करनी है, पर डिस्प्लेसमेंट में मेक श्योर करना है कि वो नेगेटिव को नेगेटिव लेके चलना है। ठीक है, hope this is clear to everyone. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हो गया नोट? चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, नाइन्थ क्लास में ना एक क्वेश्चन होता था, पता नहीं तुम लोग को था कि कटवा दिया था, होता ही था ऑब्वियसली, कि prove s is equal to U T plus half A T square graphically. ठीक है, कि तुमको ये फॉर्मूला प्रूव करना है। ऑब्वियसली फॉर्मूला किसके लिए होता है? Acceleration is equal to constant के लिए ना, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए ये जो फॉर्मूला है इसको प्रूव करना है। और जल्दी से याद करो, हमने, अ, वीटी ग्राफ अभी अभी हमने क्या निकाला था, क्या बन के आया था वीटी ग्राफ?
VT graph for uniformly accelerated motion हमारा एक straight line at some angle to axis ये बन के आया था, सही है। और क्योंकि मुझे ग्राफिकली प्रूव करना है, एरिया लेना है, तो एरिया ऑब्वियसली वीटी ग्राफ का लेना पड़ेगा। तो मेरे पास देखो, इसको हम लोग बोलते हैं इनिशियल velocity, क्योंकि यहाँ पे हमारी t is equal to zero पे जो velocity है, और यहाँ पे जितनी velocity होगी उसको हम क्या बोलते हैं, फाइनल velocity, इसको मैं v बोलता हूँ। और मान लेते हैं कि हमने ये जो मोशन किया है किसी t टाइम के लिए मोशन किया, t हो गया। तो अगर मुझे s is equal to, मतलब मुझे टोटल डिस्प्लेसमेंट चाहिए यहाँ से यहाँ पहुँचने तक, तो मुझे इफेक्टिवली क्या निकालना है, एरिया। अच्छा, ये लेंथ कितनी है मेरे पास, ये लेंथ u है, ये लेंथ कितनी है, v है, और ये लेंथ कितनी है, t है। एरिया ऑफ क्या फिगर है, ट्रेपीजियम। एरिया कितना आ जाएगा, ट्रेपीजियम का फॉर्मूला क्या होता है, half into sum of the parallel sides. कितना हो गया, u प्लस v, और किससे मल्टीप्लाई करना है, टाइम्स। ठीक हो गया। यहाँ पे v की जगह पे क्या डलेगा, u, एक और इक्वेशन होती है v की, v is equal to u plus a t, बस खत्म हो गया क्वेश्चन। तो I will say half u plus u two u, two u plus a t into t, which is clearly equal to u t plus half a t. तो प्रूव हो गया कि एरिया इतना आ गया, और एरिया हमको क्या देती है, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मतलब डेल्टा एक्स, और आई कैन से एस। दैट्स इट। तो ये दो तीन नंबर का क्वेश्चन आता था, ऐसे करते थे इसको।
बढ़े आगे, चलो। अब हमको ना, अच्छा पहले एक बार थोड़ा और इसकी डिस्कस करते हैं। यहाँ हमने क्या सीखा, मैंने अगेन वापस आ रहा हूं मैं इस स्लाइड के ऊपर। पोजीशन को डिफरेंशिएट किया, v मिला, v को a, और इसमें ग्राफ की अगर बात करता हूं, अगर मुझे पोजीशन चाहिए फ्रॉम velocity, क्या करूंगा मैं, vt ग्राफ का एरिया, और अगर मुझे acceleration चाहिए फ्रॉम vt ग्राफ, तो मैं क्या करूंगा, vt ग्राफ की डिफरेंशिएशन, slope. अब मुझे ये सोच के बताओ, तीन ग्राफ्स हैं मेरे पास, xt graph, vt graph, at graph. सबसे इंपॉर्टेंट ग्राफ हमारे लिए क्या है, सबसे यूजफुल ग्राफ हमारे लिए कौन सा है? vt ग्राफ। क्यों? क्योंकि vt ग्राफ को यूज करके तुम डिस्प्लेसमेंट भी बता सकते हो और उसी ग्राफ को यूज करके तुम acceleration भी बता सकते हो। ए, एरिया देखोगे तो ऊपर पहुंच जाओगे, उसी की डिफरेंशिएशन करोगे तो नीचे पहुंच जाओगे, और v तो तुम्हारे पास ग्राफ इटसेल्फ है ही है। एक ग्राफ से तीनों काम हो गए तुम्हारे, समझ रहे हो? लेकिन अगर मान लो एटी ग्राफ होता, क्या तुम डायरेक्टली x बता सकते हो वहां से? शायद नहीं, क्योंकि तुमको पहले उसको यूज करके vt बनाना पड़ेगा, फिर उसका एरिया निकाल के करना पड़ेगा। तो एक v हमारा लिए सबसे काम का ग्राफ है। तो अगर कोई भी हमें क्वेश्चन आएगा और अगर मैं उसकी ग्राफिकल अप्रोच करना चाहता हूं सॉल्व करने की, तो what I will going to try is कि हमें उसको vt ग्राफ से सॉल्व किया करूंगा, पहले उसका vt ग्राफ बनाऊंगा, ठीक है। तो आज का तुम्हारा एक होमवर्क भी होगा, अभी थोड़ा बाकी एक क्वेश्चन करवाना है, पर एक होमवर्क भी आज होगा तुम्हारा। तुम्हारा होमवर्क ये होगा, ये क्वेश्चन किया था हमने, ठीक है, 86 सेकेंड्स वाला एक क्वेश्चन था, 584 मैंने दिया था। क्या हुआ था कि पहले पार्टिकल 10 सेकंड के लिए अपनी यूनिफॉर्मली स्पीड बढ़ा के 0 से 8 पे जाता है, फिर 8 मीटर पर सेकंड पे कुछ देर के लिए ट्रैवल करता है, वो पता नहीं था कितना, खुद निकाला था हमने। फिर 8 से फिर वो अपनी स्पीड घटा के धीरे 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 64 मीटर उसको लग जाते हैं वो 0 पे वापस आने में। ये क्वेश्चन था और पूछा गया था टोटल टाइम कितना एंड वगैरह वगैरह। तो इस क्वेश्चन को ना ग्राफिकली सॉल्व करना है। ऐसे ये तो इक्वेशंस बना के सॉल्व किया था, we will solve the same question graphically, ठीक है। और ग्राफ में क्या करना है, ऑब्वियसली तुम्हें कौन सा ग्राफ बनाना चाहिए। देखो इस ग्राफ में तुमको एक्सेलरेशंस भी पूछी थी यहां यहां पे, और तुमको इस ग्राफ में, आ, टोटल डिस्टेंस तो दे रखा है, इसका डिस्टेंस, या फिर तुमको बेसिकली टोटल टाइम भी पूछा था। तो सारी इंफॉर्मेशन अगर तुमको चाहिए तो एक ही ग्राफ ऐसा है जो तुमको सिर्फ एक ग्राफ से सब कुछ हो जाएगा, वीटी ग्राफ। पहले इसका वीटी बनाना, ये हो जाएगा यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, ये हो जाएगा यूनिफॉर्म मोशन, ये अगेन हो जाएगा uniformly accelerated motion but dipping वाला होगा हमारा, ठीक है।
तो एरियाज, तो लास्ट वाले का एरिया इतना हो जाएगा, total area of the curve इतना होना चाहिए। तो इसको एक बार ट्राई करके आना है तुमको, कल मैं यहाँ पे सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। बट मीनवाइल हम लोग एक क्वेश्चन और आज करके चलते हैं, ठीक है। करके लाना ट्राई, सॉल्व हो ना हो वो बात अलग है, एटलीस्ट ग्राफ तो बना ही लोगे सब लोग, ठीक है। वैल्यूज प्लॉट कर देना कि जीरो से आठ तक गए या जो भी है, ग्राफ अपने आप एक बार ट्राई करके आना। एक हम लोग जाते जाते क्वेश्चन कर लेते हैं। अ, तुम लोग लिख लो, तब तक मैं डायग्राम बनाता हूं। A particle is moving along positive x-axis. A particle is moving along positive x-axis and its variation of velocity is shown in the graph. And its variation of velocity is shown in the graph. Basically हमको एक VT graph दिया है, इसको यूज कैसे करते हैं? नहीं अब तो करके छोड़ेंगे इसको। नहीं यार कुछ तो मुझे पिक करना चाहिए इसको? नहीं इस पे टिक पे, अच्छा हाँ भाई नहीं है बस का मेरे, छोड़ यार मजा नहीं आया इसमें।
अच्छा, ये दोनों ना एक जैसे ट्रायंगल्स दे रखे हैं हमको जो ग्राफ है, एंड सब कुछ एकदम यूनिफॉर्म सा ही है, बाकी वैल्यूज से तुमको समझ में आ जाएगा। हमको बताया जा रहा है कि velocity पहले जीरो से स्टार्ट करके ना यूनिफॉर्मली बढ़ती है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। उसके बाद भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड बट रिटार्डेड वाला मोशन है, तो वो फिर ये टू सेकंड्स तक उसकी velocity टेन हो जाती है और फोर सेकंड पे जाके उसकी velocity वापस कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। सिक्स सेकंड्स के ऊपर जाके उसकी velocity हो जाती है माइनस टेन और एट सेकंड्स के ऊपर जाके उसकी velocity फिर से क्या हो जाती है, जीरो। एट सेकंड, ये सेकंड्स में दे रखा है टाइम एंड velocity दे रखी है मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो हमको क्वेश्चंस में देखो क्या क्या पूछा जा रहा है। फाइंड ए पार्ट, साथ साथ सॉल्व करते जाएंगे। A part, acceleration at, acceleration at t is equal to one second and at t is equal to five second. Acceleration at t is equal to one second and t is equal to five second. तो देखो वन सेकंड का मतलब हुआ यहां पे उसकी acceleration कितनी है। अब यहां पे acceleration, एक वीटी ग्राफ से acceleration कैसे निकालते हो, slope. तो इस लाइन की slope चाहिए, एक सेम ही लाइन है तो इस पॉइंट पे slope का मतलब है इस पूरी लाइन की slope कितनी है। तो इस लाइन की slope निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, मान लो कि ये एंगल थीटा है तो बस ये tan थीटा निकाल देना, इसके आसान बना लो, ऐसा एक फिगर से बना लो, tan थीटा निकाल लो। तो simply I would say A part में कि acceleration at t is equal to one second is simply equal to tan theta and tan theta is equal to that is height. Height कितनी है टेन, कितने सेकंड्स हुए अभी तक two, that is ten divided by this two tan theta आ जाएगा विच इज इक्वल टू फाइव। तो फाइव मीटर पर सेकंड। हाँ जी, अबे टेन, ये टेन है, ये लाइन टेन, क्या यार धैर्य, समझ में आ गया डन। जल्दी फिर ये बता दो मुझे acceleration एट फाइव कितनी आएगी, फाइव सेकेंड्स नहीं सॉरी, यहां पे मतलब इस बार तुमको इस पूरे लाइन की slope चाहिए। अच्छा, इस लाइन की slope का मतलब प्लीज प्लीज देख लो पहले, इस लाइन की slope चाहिए क्योंकि ये पॉइंट इस लाइन पे लाई करता है ना, इसकी slope मतलब ये ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा, तो slope क्या आनी चाहिए, नेगेटिव, मतलब acceleration नेगेटिव, और दिख भी रहा है कि रिटार्डेशन हो रही है पार्टिकल की, velocity कम हो रही है, तो मुझे इसका tan थीटा चाहिए। या मैं बोल लूं कि मुझे tan ऑफ थीटा वन चाहिए, या मैं बोलूं कि मुझे tan ऑफ थीटा टू चाहिए। इसका tan थीटा बोल लो या फिर इसका माइनस tan थीटा बोलो, because tan of 180 minus theta is equal to minus tan, है ना। Tan ऑफ 180 मतलब सम-, समझो कि ये मान लो 120 डिग्री है, तो tan 120 किसके बराबर होता है? Tan 120 होता है माइनस tan 60 के बराबर। तो अगर तुम्हें कभी एक रिटार्डेड लाइन दिख रही है तो तुम इसका tan निकालने के बजाय इसका tan निकाल लो, लेकिन आगे क्या लगा दो, एक माइनस साइन लगा दो। तो simply and from the graph I can see कि ये कुछ थीटा टू नहीं है, ये एक्चुअली थीटा ही है। एक जैसा ट्रायंगल है कि नहीं ये दोनों के दोनों, तो अगर ये थीटा है तो ये भी कितना है थीटा, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, डोंट वरी अबाउट दैट। तो इस बार बोल दोगे कि acceleration is equal to minus tan theta which is equal to minus of 5, अच्छा यहाँ पे ना स्क्वायर था, 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यूनिट से ही डाल दें।
थीटा को वहीं पे लेंगे तो कैसा होगा?
क्या
अगर हम लोग थीटा को ऑब्ट्यूज साइड लेंगे, पॉजिटिव साइड लेंगे, तो फिर कैसा इधर कैसे बनेगा?
हम्म, नहीं समझा मैं।
थीटा को पॉजिटिव साइड लेंगे, जब हमने पहले क्या जब थीटा वन।
हाँ तो एक, मैं वही तो बोल रहा हूँ, मैं यही तो बोल रहा हूँ यार, ये बन तो गया।
कैसे बनेगा?
मैं बोल रहा हूँ कि ये 120 है सपोज, चाहे तो मैं बोल लूं कि ये मेरा tan 120 है, चाहे मैं इसी को बोल लूं कि ये मेरा tan माइनस tan 60 है, तो एक ही बात है ना दोनों ये, क्योंकि ये दोनों चीजें तो एक ही होती है ना। मैं ये बोल रहा हूं कि अगर चाहे तो तुम बोल लो tan minus tan of this बोल लो, या फिर माइनस tan ऑफ दिस बोल लो, समझे? नहीं समझे हो तुम अभी, मुझे पता है नहीं समझे हो, ठीक है, एक ही बात है ना। मैंने तुमको बोल दिया कि मुझे इसका tan चाहिए, मैंने बोला इसका tan क्यों निकाल रहे हो तुम, इसका tan निकाल लो पर एक माइनस साइन लगा दो क्योंकि स्लोप नेगेटिव होनी चाहिए, तो माइनस फाइव आ गया। Okay, second part, B part मतलब इसका लिखो, find displacement from 0 to 4 seconds, find displacement from 0 to 4 seconds, comma 0 to 6 seconds, comma 0 to 8 seconds, comma 0 to 6 seconds, comma 0 to 8 seconds.
Zero to four six.
तो तीन ड्यूरेशंस दिए हैं, तीनों में डिस्प्लेसमेंट बताओ कितने कितने हैं, 0 to 4, 0 to 6, 0 to, तुमको डिस्प्लेसमेंट बतानी है 0 से 4, 0 से 6, 0 से 8 सेकंड के बीच में। क्लियरली 0 से 4 तक अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मुझे क्या चाहिए, आई वांट द एरिया। कौन सा एरिया चाहिए मुझे, ये वाला एरिया चाहिए पूरा, और ये एरिया कितना आ रहा है 20, हाफ बेस इनटू हाइट करके, तो डिस्प्लेसमेंट आ गई मेरी 20 मीटर। क्लियर है? अगर मुझे 0 से 30 तक चाहिए, 0 से 6 सेकंड तक चाहिए, तो ऑब्वियसली मुझे ये भी काउंट करना पड़ेगा, और ये एरिया कितना है 10, 10 मत बोलो, माइनस।
तो अब मेरी जीरो से सिक्स तक डिस्प्लेसमेंट कितनी हो जाएगी, सिर्फ कितनी रह जाएगी, टेन। टेन समझ में आया क्यों? क्योंकि ट्वेंटी पॉजिटिव और टेन नेगेटिव भी है, राइट। और अगर मुझे जीरो से एट पूछा जा रहा है तो ये भी एरिया लेना पड़ेगा बीच में, और ये और कितना एरिया आ गया फर्दर हमारे पास, ये वाला जो एरिया है माइनस टेन और आ गया, तो अब कितना हो गया मेरे पास यहाँ पे, जीरो ही रह गया डिस्प्लेसमेंट, कि पहले ट्वेंटी पॉजिटिव फिर ट्वेंटी नेगेटिव, तो जीरो रह गया आंसर। कौन से वाला part, zero to eight, zero to eight ये सारा एरिया चाहिए मुझे, जितना पॉजिटिव एरिया है उतना ही नेगेटिव एरिया है कि नहीं, तो टोटल कितना हो गया, जीरो। ठीक है, अब सेम जो है वो तुम लोग अब काम कर दो डिस्टेंस के लिए, सी पार्ट में डिस्टेंस सेम ड्यूरेशंस के लिए, zero to four, zero to six and so on. तो जीरो से फोर तक डिस्प्लेस डिस्टेंस कितना होगा, ट्वेंटी, और जीरो से सिक्स तक थर्टी, जीरो से एट तक बस वो पॉजिटिव की तरह ही ऐड करना है, तुमको फर्क नहीं पड़ता कि वो माइनस है कि प्लस है, थर्टी एंड सिक्स फोर्टी, समझ में आ गया। Similarly D last part, D part में निकाल दो average velocity and average speed same durations के लिए, ठीक है जी। जीरो से four average velocity and average speed, ठीक है जी। तो डी पार्ट में अगेन जीरो से फोर सेकेंड्स, जीरो से सिक्स सेकेंड्स, जीरो से एट सेकेंड्स, दोनों चीजें निकाल देना, एवरेज स्पीड भी निकाल दो और एवरेज velocity भी निकाल दो। तो देखो बी और सी पार्ट्स की हेल्प ले लो, बस टाइम से डिवाइड करते रहो। तो एवरेज स्पीड में डिस्टेंस अपॉन टाइम करते रहना और एवरेज velocity में डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो एवरेज स्पीड तो आई थिंक सेम ही रहेगी हर केस में, है ना। अगर मैं तुमको बोलता हूं कि डिस्टेंस बाय टाइम करो, ट्वेंटी बाई फोर करोगे तो कितना आएगा फाइव, थर्टी बाई सिक्स करोगे तो भी फाइव, फोर्टी बाई एट करोगे तो भी फाइव। तो average speed is same in all the cases if you see, average speed नहीं चेंज हो रही है ना। देखो twenty by four, thirty by six, forty by eight. अब डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, twenty by four, ten by six और जीरो। तो एवरेज वेलोसिटीज निकल के आएंगी ट्वेंटी बाई फोर, पहले केस में फाइव मीटर पर सेकंड, दूसरे में आएगा टेन बाई सिक्स और you can say five by three metre per second, और तीसरे वाले की कितनी आ जाएगी zero, zero metre per second. Zero तो अंडरस्टैंडेबल है क्योंकि तुम डिस्प्लेसमेंट ही तुम्हारी जीरो हो चुकी है। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी स्टार्टिंग पोजीशन और एंडिंग पोजीशन क्या है, सेम है।
पार्टिकल ने पहले कुछ पॉजिटिव, पहले 20 अपने ओरिजिन से 20 दूर गया और फिर 20 वापस आ गया। अच्छा चलो इसको एक काम करते हैं, इसी मोशन को थोड़ा समझते हैं कि हुआ क्या है इस मोशन में। इस मोशन में ना ये हुआ है, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। थोड़ी जगह बनाई जाए, जगह बनाई जाए, जगह बनाई जाए, कोई नहीं, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इस मोशन में हुआ क्या है। सो बेसिकली हमारा ये जो मोशन है वो किसी ए पॉइंट से स्टार्ट हुआ होगा, ठीक है। मान लो ये हमारे पास ए पॉइंट है और ए से लेके हम लोग पहले बी पे पहुंचे होंगे यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट करते हुए, तो मतलब ए से लेके बी तक मैं पहुंचा और ये मोशन कैसा है, uniformly accelerated motion. A positive, बढ़ रही है मेरी स्पीड। फिर मैं ना बी से लेके सी पे गया, देखो समझो मेरी इनिशियल velocity कितनी थी, जीरो, और मेरी बी पे जाके velocity कितनी होगी, टेन, मतलब मैं v is equal to zero से स्टार्ट किया और मेरी यहां velocity कितनी होगी, टेन। अब ना मेरी यहां से velocity घटना स्टार्ट हो गई, बढ़ मैं सामने ही रहा हूं लेकिन मेरी velocity क्या अब घट के स्टार्ट हो गई और कितनी होगी वापस, जीरो। यहां पे acceleration क्या है, नेगेटिव, जितनी यहां पॉजिटिव थी उतनी ही मेरी अब क्या हो गई, नेगेटिव acceleration. तो एक तरीके से मैं अपने घर से निकला, मैंने पहले स्पीड बढ़ाई, काफी देर मेरी फिर स्पीड बढ़ते रही बढ़ते रही, टेन तक पहुंच गई स्पीड, मैंने वहीं से ब्रेक्स दबा दिए और टेन से धीरे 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 करके मैं जीरो पे, देखो ज-, बढ़ तो सामने ही रहा हूं मैं, पहले बढ़ती हुई स्पीड के साथ फिर घटती हुई स्पीड के साथ जीरो, रेस्ट पे आ गया। लेकिन मैं यहां रुका नहीं, फिर मैंने वापस आना स्टार्ट कर दिया, मैं यहां से वापस आना स्टार्ट कर दिया और वापस आने जब मैं लगा तो अगेन अब मैं वापस आ रहा हूं, राइट, क्योंकि अब मेरी velocity क्या हो चुकी है, बिलो एक्स। बिलो एक्स मतलब मेरी velocity अब नेगेटिव होगी, नेगेटिव मतलब मैं वापस आना स्टार्ट कर दिया। कितनी देर के लिए, देखो ये है t is equal to two seconds तक बी पे सी पे, और जब मैं फिर डी पे पहुंचा ना तो मैं बेसिकली मेरी स्पीड बढ़ती गई, मेरी स्पीड ना बढ़ती गई बढ़ती गई, जीरो से स्टार्ट करके मेरी स्पीड वापस कितनी हो गई, टेन। स्पीड टेन होगी, although I should call it minus ten क्योंकि मैं पीछे जा रहा हूं, बट मेरी स्पीड कितनी होगी, टेन हो चुकी। समझ में आ गया? T is equal to six पे जाके, मतलब यहां से मैंने उल्टा डाला, पहले क्या किया, घर से निकला, स्पीड बढ़ाई, फिर थोड़ी यहां तक बढ़ाई, फिर कर करते हुए रुक गया। फिर मान लो मैंने यहां से कुछ सामान खरीदा, फिर वहां से मैं उल्टे डायरेक्शन में पहले बढ़ाई स्पीड, फिर मैं वापस जहां पे मैंने बी पॉइंट पे पहुंचा मैं वापस वहीं पे पहुंच गया। ये मेरा, यही मेरे लिए बी और D point actually same point है, यही मेरे लिए बी है और यही पॉइंट मेरे लिए क्या है, डी है।
और फिर मैंने वहां से, क्योंकि मेरा घर में पहुंचने वाला हूं, मैंने फिर से वहां पे ब्रेक दबाना स्टार्ट कर दिया और स्लो होते होते यहां आके मेरी फिर से स्पीड कितनी हो गई, जीरो। तो जो पॉइंट ए है वही पॉइंट मेरे लिए क्या है, अ, ये मान लो ई बोल देते हैं इसको, A and E are the same, ठीक है। तो अगर मैं तुमको बोलता हूं कि भाई मेरा what is the distance covered from A to C, zero to four second, ये फोर सेकंड हो गए, फोर सेकंड तक का टी इज इक्वल टू फोर, ये टी इज इक्वल टू टू था, फिर t is equal to six, t is equal to eight. मैं पूछा हूं जीरो से फोर तक, तो बोल देना सर टोटल ये डिस्टेंस, सही है। ये डिस्टेंस है, निकल के कितना आया था अपना, this distance came out to be equal to twenty metres, और ये भी वापस कितना आ गया twenty, and this is ten and ten respectively, ten and ten obviously. बड़ा आसानी से दिख रहा है सब कुछ, समझ में आ रहा है, इसकी सिचुएशन सबको क्लियर है। मैं पूछ रहा हूं जीरो से सिक्स तक तुम्हारी डिस्प्लेसमेंट कितनी है, जीरो से सिक्स तक कितनी रहेगी, ये टेन मीटर रहेगी। जीरो से एट तक डिस्प्लेसमेंट कितनी है, जीरो। जीरो से टेन तक, जीरो से फोर तक डिस्प्लेसमेंट कितनी है, twenty, as simple as that. तुमसे मैं एवरेज स्पीड पूछ लूं जीरो से सिक्स तक, total distance thirty, thirty divide by time. Average velocity पूछ लूं यहां से यहां तक, बस इतना डिस्प्लेसमेंट रह गई, डिवाइड बाय टाइम। तो सिचुएशन क्लियर हुई सबको क्या हुआ इस क्वेश्चन में, तो उसका हमें ग्राफ दे रखा था, ठीक है। अब कल हम लोग चलो भाई, तो अभी तक हमने ग्राफ्स में जितना पढ़ा सब कुछ क्लियर है, ठीक है। तो कल मैंने ये कहा था कि जो हमने कार वाला क्वेश्चन प्रीवियसली किया हुआ है, if you remember this question, जिसका आंसर टोटल 86 सेकंड से हमारा निकल के आया था, वो अगर हमको सॉल्व करना है ग्राफ के मेथड से तो हम कैसे कर सकते हैं। तो it's going to be very easy with the graphical approach. तो एक काम करता हूं मैं, इसको थोड़ी जगह बना लेते हैं यहाँ पे। अरे यार कुछ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? बहुत कम दिख रहा होगा ना। अरे कहाँ गए? ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमने पहले किया हुआ है। इस क्वेश्चन में थोड़ा तुमको रिकॉल करा देता हूं, फिर हम लोग इसका ग्राफ बनाएंगे। और कभी भी कोई क्वेश्चन सॉल्व करना है तो बेस्ट ग्राफ कौन सा है हमारे पास? VT graph. And why is VT graph the best one? Because उसी से हम स्लोप देखेंगे तो हमको क्या पता चल जाएगा? acceleration. और एरिया देखेंगे तो क्या पता चल जाएगा? डिस्प्लेसमेंट।
राइट? ओके, नाउ तो इस क्वेश्चन में हमको ये गिवन था कि हमारे पास एक कार है जो कि रेस्ट से शुरू करती है, तो ऑब्वियसली रेस्ट से शुरू करने का मतलब है कि मेरा ग्राफ यहाँ कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए, ओरिजिन से। कि ओरिजिन से हम लोग अपने इस ग्राफ को स्टार्ट करेंगे। शुरू में ना ए से लेके बी तक हमारे को कार जा रही है और यूनिफॉर्मली रेस्ट से एक्सेलरेट करते हुए जा रही है। यूनिफॉर्म acceleration का केस है, तो मतलब ऑब्वियसली हमारा ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन बनेगा इंक्रीजिंग, इस तरह से यूनिफॉर्म acceleration का। सबको याद होगा वीटी ग्राफ हमने यूनिफॉर्म acceleration का ऐसे बनाया था, ठीक है। और जीरो से स्टार्ट करके कहां तक उसकी velocity पहुंच जाती है, एट तक। तो ये वैल्यू जो है वो एट होनी चाहिए, एट मीटर पर सेकेंड। तो velocity is in metre per second and time is in second. I hope this is clear to everyone. इसके बाद उन्होंने कहा कि कुछ टाइम के लिए हमारी जो ये, अ, बी से लेके सी तक कांस्टेंट स्पीड पे मूव करता रहता है, पर हमको ये नहीं बताया था क्वेश्चन में कि कितने टाइम के लिए मूव करता है। ठीक है, कोई बात नहीं है, फिर हम लोग उसको आगे यहां तक बना देते हैं, but we don't know for how much time we have to draw this, बस I am just randomly drawing the line. Uniform motion के लिए velocity कांस्टेंट है, एट की velocity है, एंड ऑब्वियसली यहां तक मुझे पता है कि पहले दस सेकंड लगे थे ए से बी पहुंचने में, बी से सी मुझे नहीं पता। <clears throat> यहां तक क्लियर है। फिर हमको बताया गया कि सी से लेकर डी तक वो फिर से अब, अब रिटार्ड करेगा और रिटार्ड करते करते उसकी फाइनल velocity फिर से कितनी हो जाती है, जीरो। मतलब यहां पे जाके ग्राफ खत्म हो जाता है। Is it clear to everyone? तो अगर मैं यहाँ पे बोलता हूं और कुछ भी हमको क्या और इंफॉर्मेशन क्या प्रोवाइड करी गई है, हमको ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी गई है इफ यू कैन सी कि आखिर में जो रेस्ट में आने के लिए उसको जो डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, this is given as five eighty, sorry कितना दिया था, सिक्सटी फोर मीटर्स। ये सबको समझ में आ गया। और एक इंफॉर्मेशन और दी थी कि जो टोटल डिस्टेंस कवर्ड है शुरू से लेके एंड तक वो कितना दे रखा था, फाइव एटी फोर। तो मतलब फाइव एटी फोर क्या रिप्रेजेंट करता है, area under this entire trapezium. चलो तो चलो अब स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन को देखना। तो मुझे लगता है कि मैं आसानी से अपना स्टार्टिंग वाला डिस्टेंस भी निकाल सकता हूं। This is also very very simple to calculate that this distance is equal to half into base into height, that is half into ten into eight. ये कितना आ जाएगा मेरे पास, फोर्टी। तो मुझे ये पता चल गया कि ए से लेके बी तक फोर्टी मीटर है, यहां से लेके यहां तक आखिरी में सिक्सटी फोर मीटर है। टोटल एरिया कितना है, फाइव एटी फोर। तो फोर्टी और सिक्सटी फोर को माइनस कर दो उसमें से, तो रिमेनिंग मुझे मिल जाएगा, कितना आ जाएगा remaining, so this comes out to be equal to four eighty. बड़ा आसानी से पता चल गया ये चीज। अच्छा, अगर ये फोर एटी है, ये एट मीटर पर सेकेंड लेंथ है, ये रेक्टेंगल का एरिया फोर एटी है, दिस इज एट, तो ये लेंथ कितनी हो जाएगी, सिक्सटी, क्योंकि eight into sixty is equal to four eighty. तो क्लियरली मुझे पता चल गया कि दस में साठ और जोड़ दो तो ये वैल्यू कितनी हो जानी चाहिए, सत्तर हो जानी चाहिए।
साथ साथ पूछते जाना अगर किसी को कोई डाउट है। यहाँ तक सबको क्लियर है? 70 वाला देखो सिंपल मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे, मैं यहाँ पे इतना कह रहा हूँ कि हमारे पास यहाँ पे ये 40 समझ में आ गया कैसे कैलकुलेट एरिया निकाला। ये कहाँ से आया 64, गिवन था क्वेश्चन में। टोटल कितना हो गया इनको मिला के 104 हो गया। लेकिन पूरा एरिया कितना होना चाहिए तुम्हारा 584। 584 में से मैंने इन दोनों को माइनस कर दिया, बचा कितना 480। 480 is the area of this rectangle. ये लेंथ कितनी है 8। अगर ये पूरा एरिया 480 है मतलब 8 into this is equal to 480, तो ये लेंथ कितनी आ गई 60। तो सिक्स टेन में मैंने 60 ऐड कर दिया तो मेरे पास ये लेंथ यहाँ ये पॉइंट कितना आ गया 70। ये समझ में आ गया। एंड आखिरी में अब मुझे इसका एरिया देखो, इसका एरिया मैं कैसे कैसे लिखूँगा, हाफ इंटू जो भी इसका बेस है दैट इज बेस इंटू इसकी height that is 8 is equal to total कितना बना 64, और यहाँ से बेस कितना निकल के आ जाएगा 16 सेकंड्स। तो मुझे ये निकालना भी आ गया कि 16 सेकंड्स है, 70 में 16 जोड़ दो तो कितना बन जाएगा ये 86। तुम देख रहे हो, तुमको ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कुछ नहीं लिखना पड़ा, on the graph itself question solve हो गया। So that is how easy it is कि जो पूरा 86 सेकंड हमने यहाँ पे निकाला था, पूरा मेहनत करके ए से बी, बी से सी, सी से डी, कुछ नहीं है, ग्राफ बनाओ, ग्राफ के ऊपर ही सब कुछ निपट गया यहाँ पे। हाँ, अगर acceleration जो निकालनी थी, जैसे यहाँ पे 0.8 और माइनस पॉइंट फाइव, वो बड़ी आसान है निकालनी, तो मैं ये कह दूँगा कि अगर मुझे यहाँ पे acceleration मेरी ए वन है, ऑब्वियसली पॉजिटिव वैल्यू होगी यहाँ पे, that would simply be equal to tan of this angle. मान लो ये थीटा वन एंगल है, A one is simply equal to tan of theta one. Tan of theta one कैसे निकालोगे, ये लेंथ 8 है, ये लेंथ 10 है, तो 8 upon ten which is equal to 0.8। बड़ा आसान हो गया। और अगर मैं तुमको बोलता हूँ कि ये रिटार्डेशन कितनी है या फिर ये acceleration ए टू, ये ऑब्वियसली एक नेगेटिव वैल्यू होनी चाहिए, मैं बोल दूँगा कि ये एंगल थीटा टू निकाल लो, I can simply say A two is equal to minus of tan theta two. सबको minus of tan theta two समझ में आ रहा है, यहाँ पे हमने डिस्कस कर लिया था पहले। Minus of tan theta two, ये लेंथ कितनी थी 8 और ये लेंथ कितनी है टोटल 16, तो कितना आ गया minus zero point five metre per second square. अब खुद बता दो कौन सी अप्रोच प्रेफर करोगे, ऐसे वाली के ग्राफ वाली? ऑब्वियसली ग्राफ वाली। सारी इंफॉर्मेशन बहुत ही क्लियरली पता चलती है हमको यहाँ पे। And VT graph is the best one. Acceleration जहाँ जहाँ चाहिए स्लोप्स निकालते जाओ, जहाँ जहाँ तुमको डिस्प्लेसमेंट चाहिए एरियाज निकालते जाओ। समझ में आया? किसी को कुछ पूछना है यहाँ पे? आगे बढ़े, नोट हो गया क्या करना कुछ हो गया ना? <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगेन ये क्वेश्चन डीसी पांडे में भी दे रखा है एंड ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, JEE मेंस में पूछा भी गया है, NEET में भी इसका लगभग क्वेश्चन पूछा गया है। तो क्विकली नोट द क्वेश्चन।
A particle from rest, या a particle starts from rest. <clears throat> If I say starts from rest, उसका मतलब है कि टाइम जीरो पे velocity is zero. A particle starts from rest along x-axis with constant acceleration alpha, with constant acceleration alpha, to reach maximum velocity, to reach maximum velocity, and then it retards, and then it retards with constant retardation beta, and then finally comes to rest, and comes and finally comes to rest. Simple लिख लो, and finally comes to rest. इन्होंने ना रिटार्डेशन बीटा दिया सेकंड केस में, तो acceleration कितनी लोगे फिर, माइनस बीटा ऑब्वियसली। तो क्वेश्चन में ना ये दिया है कि पहले एक बॉडी रेस्ट से शुरू करके एक्सेलरेट करती है, फिर एक मैक्सिमम velocity बन गई उसकी, फिर वहीं से वो क्या स्टार्ट कर देती है, रिटार्डेशन। तो बेसिकली पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, बस वो जो बीच वाली चीज है ना यूनिफॉर्म मोशन, वो नहीं है अब हमारे पास, बस पहले एक्सेलरेट करोगे फिर रिटार्ड कर दोगे, ठीक है। If total time of motion is t, if total time of motion is t, find maximum velocity and total distance traveled by particle, and total distance traveled by particle. जल्दी से वीटी ग्राफ बना लो।
Just to make your life easier you can do one thing कि यहाँ तक तुम इसको डिवाइड कर लो दो पार्ट्स में, कि यहाँ तक जब तक acceleration हुई थी तो टी वन टाइम था ये ड्यूरेशन, और रिमेनिंग को कुछ टी टू ले लो, where obviously T one plus T two is equal to T. But make sure ये टी वन टी टू मैं अपनी तरफ से वेरिएबल्स मान रहा हूँ, फाइनल आंसर में मुझे दिखने नहीं चाहिए T one T two. Final answer में क्या क्या आ सकता है? फाइनल में टी आ सकता है, वीएम भी अगेन ये हमने निकालना है वीएम, तो यहाँ पे एक acceleration दे रखी है, इसकी acceleration is given as alpha, और यहाँ पे जो acceleration है वो कितनी दे रखी है, minus beta, not beta but minus, सही है। तो मुझे वीएम निकालना है। अगेन कुछ और क्वांटिटीज माननी है वो भी मान सकते हो। मान लो कि ये एंगल तुम्हारे लिए कुछ थीटा वन है, ये एंगल कुछ तुम्हारे लिए थीटा टू है, ठीक है। मैं क्वेश्चन स्टार्ट करने में तुम्हारी हेल्प कर देता हूं। You can start your question from here कि alpha that is acceleration is equal to tan of theta one, which is obviously going to be equal to ये length Vm divided by T1 is equal to Vm divided by T1. तो पहली इक्वेशन तो आई थिंक सबको समझ में आ गई होगी कि alpha is equal to tan theta 1 which is equal to this length Vm upon T1. And similarly second equation जो बनेगी माइनस बीटा, अच्छा इस केस में जो acceleration है नेगेटिव होनी चाहिए, मतलब minus beta should be equal to minus of tan theta 2 which is going to be equal to beta is equal to tan theta 2. Again इस ट्रायंगल में tan theta 2 will be Vm divided by T2. तो बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड सी चीज बन गई आ गई हमारे पास। क्या आ गया कि जो अल्फा है वो Vm upon T1 है और जो बीटा है वो Vm upon T2। ठीक हो गया। पहले और जो दूसरी इक्वेशन है इसमें से तुम इसमें वैल्यू पुट कर दो कि T1 plus T2 is equal to T। ये तो हमारे पास एक बेसिक सी बात है जो हमने अज्यूम की। बस T1 की वैल्यू यहां से निकालो, T1 की वैल्यू यहां से निकालो और यहां पे पुट कर दो। पुट करके देखो तुम्हारे पास Vm निकल के आ जाएगा। जल्दी से देखो Vm निकल के आ जाएगा।
तो वीएम कितना निकल के आया? Alpha beta T upon alpha plus beta, ये निकल के आ गया। कुछ नहीं, बस पुट कर दो वैल्यूज। टी वन डाल देना, टी वन कितना डाल देना, T one is simply equal to, uh, V M upon alpha one, V M upon alpha one plus T two. T two कितना है यहाँ से, वी एम अपॉन, यहाँ पे अल्फा वन नहीं, sorry alpha simple, V M upon alpha, V M, V M upon beta is simply equal to T. बस कुछ नहीं है, यहाँ से वी एम कॉमन लेके अल्फा बीटा उधर भेज दिया, अल्फा प्लस बीटा नीचे भेज दिया। क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या पूछ रहा है हमसे? Total distance. टोटल डिस्टेंस के लिए तुमको क्या चाहिए? Total area. टोटल एरिया में तो simple half into base T into V M, तो बड़ा ही सिंपल है। Total distance covered is equal to half into base that is time into V M, और वी एम की वैल्यू यहाँ पे उठा के पुट कर दो, तो एस निकल के आ जाएगा alpha beta T square upon two times of alpha plus. Clear हो गया सबको?
सर एक बार सेकंड पार्ट फिर से बताना।
सेकेंड पार्ट में हमको डिस्टेंस निकालना था टोटल, और टोटल डिस्टेंस का मतलब ग्राफ से कैसे निकलेगा आप देखो, यहाँ पे डिस्टेंस की बात कर लो चाहे डिस्प्लेसमेंट की बात कर लो, it's the same thing because सारा ग्राफ ऊपर ही है। डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस कब अलग होते हैं? जब नीचे ग्राफ आता है ना, बट ये सारा ऊपर है तो ऑब्वियसली बस इसका एरिया निकाल दो। एरिया का मतलब क्या हो, half into base into height, triangle का बेस कितना है टी, हाइट कितनी है V M, half into T into V M, और वी एम जो ए पार्ट में निकाला वो पुट कर दिया बस यहाँ पे, दैट्स इट। ठीक हो गया, आगे बढ़े, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, इसी क्वेश्चन को you can try with equations also, मतलब ग्राफ बनाने की बजाय तुम इक्वेशंस भी लगा सकते हो कि पहले फर्स्ट स्टार्टिंग वाले के लिए लिख लिया V M is equal, V is equal to U plus alpha T, फिर दूसरे के लिए लिख दो zero is equal to V minus beta T, right, और फिर टी वन टी टू लिख के उसको, फिर T one plus T two वहां से निकाल के टी के बराबर पुट कर दो, सेम चीज बन जाएगी, एग्जैक्टली सेम चीज बन जाएगी। और अगर तुमको डिस्टेंस निकालना है जो सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन का, तो V square minus U square equal to A S लगा दो, या फिर S is equal to U T plus half A T square, तुम्हारे पास टाइम है।
बट ऑब्वियसली तुमको वो पार्ट्स में लगाना पड़ेगा, पहले पार्ट के लिए फिर दूसरे पार्ट के लिए, एंड दोनों को एड अप करके टोटल डिस्टेंस आ जाएगा। बट अगेन मेहनत वाला काम है, इक्वेशंस यूज करना is a little more tedious process as compare to graph. Graph gives you a clearer picture very easily. ठीक हो गया, आगे बढ़े। अब हम लोग देखने जा रहे हैं ग्राफ्स की कन्वर्जन, कि अगर मुझे एटी ग्राफ मिला है suppose, how to, how to make a VT and a XT graph using that, या फिर अगर वीटी दिया है तो एक्सटी और एटी कैसे बनाओगे, या एक्सटी दिया है तो वीटी और एटी कैसे बनाओगे, कि एक ग्राफ को यूज करके बाकी दोनों ग्राफ कैसे बनाएँगे वो हम अभी सीखने वाले हैं। इजी रहेगा, काफी इजी सब स्ट्रेट फॉरवर्ड सा प्रोसेस होगा। तो let's just go for it. Basically सबसे पहले हम आइडेंटिफाई किया करेंगे कि वो हमारा ग्राफ है क्या, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने तुमको दे दिया कि वीटी ग्राफ ऐसे एंगल पे दे दिया, तो पहले देखो कि भाई ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन है। हाँ भाई, यूनिफॉर्म acceleration मोशन के लिए acceleration ग्राफ कैसा होता है, फिर उसके लिए देखेंगे कि हाँ भाई एक्सटी पैराबोला बनता है। तो हमें आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या-क्या चीजें, कैसे कैसे वो ग्राफ्स बने हुए हैं, ठीक है। Now let's try to understand. तो एक क्वेश्चन लिख लो जल्दी से। A particle is moving along x-axis. A particle is moving along x-axis and its AT graph and its AT graph is shown in figure, and its AT graph is shown in figure. Draw its VT and XT graph, draw its VT and XT graph assuming the particle starts from, the particle starts from rest from x is equal to 0. ठीक है, इस आखिरी लाइन का मतलब क्या है? इसका आखिरी लाइन का मतलब है कि जब तुम्हारा t जीरो है, स्टार्ट जब करते हो, स्टार्ट मतलब t जीरो है, तब तुम्हारी velocity भी जीरो थी और उस पॉइंट पे तुम्हारा x भी जीरो था। कि starts from rest, that is v is equal to 0, from x is equal to 0. Origin से स्टार्ट कर रहे हो, रेस्ट से स्टार्ट कर रहे हो, ये है, ये हमको दे रखा है कि at time t is equal to 0 both these quantities are 0, ये हमको दे रखा है। ये जरूरत पड़ेगी बिकॉज जब मैं वीटी ग्राफ और एक्सटी ग्राफ बनाऊँगा तो मुझे पता तो होना चाहिए ना कि वो ग्राफ स्टार्ट कहाँ से होगा। तो उन्होंने बता दिया कि टी जीरो पे वी जीरो है, मतलब ओरिजिन से स्टार्ट करना वीटी, और एक्स भी जीरो से मतलब वो वाला भी जीरो ओरिजिन से स्टार्ट होगा, ठीक है। एनीवेज, तो क्वेश्चन देख लो भी क्या दे रखा है। क्वेश्चन में दे दिया एटी ग्राफ, तो एटी उन्होंने कहा कि पहले दो सेकंड के लिए एटी ग्राफ कुछ ऐसा दिखता है, अगले दो सेकंड्स के लिए एटी ग्राफ कुछ ऐसा दिखता है, ये ऑन द ऑन है, ठीक है जी, ऊपर है इसके, I hope it is looking that way, ये ऑन द लाइन है, ये ग्राफ है, ठीक है जी। उसके बाद अगले दो सेकंड्स के लिए ग्राफ ऐसा दिखता है। This value is given as 5 metre per second square, तो ये मीटर पर सेकंड स्क्वायर में सारी values, and time is in seconds. For first 2 seconds acceleration is 5, for next 2 seconds acceleration is 0, and for the last 2 seconds my acceleration is minus 5. ठीक है, तो मतलब रेस्ट से स्टार्ट करके पहले पार्टिकल 5 की acceleration तेज बढ़-, बढ़ाता है, फिर थोड़ी देर के लिए कांस्टेंट velocity पे जा रहा होगा क्योंकि acceleration यहाँ जीरो हो जाती है, मतलब ये uniformly accelerated motion with positive acceleration, this is uniform motion and this is retarded motion, uniform accelerated motion with negative acceleration. तो बेसिकली मैं घर से जा रहा हूं, पहले बाइक को तेज भगा रहा हूं, एक्सेलरेट कर रहा हूं, फिर उसको मैं कांस्टेंट स्पीड पे भगाता हूं, फिर मैं ब्रेक दबा के रेस्ट पे आ जाता हूं। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैं पूरी जर्नी में वापस नहीं आ रहा हूं, रेस्ट से शुरू करके शायद रेस्ट पे खत्म कर रहा हूं। Maybe let's try to understand. अब तुम्हें बना के देखो, अब इसको यूज करके हम वीटी ग्राफ बनाए। तो याद करो कि सर कांस्टेंट acceleration है तो कैसा ग्राफ बनता था वीटी, वो सोचो, ठीक है। फिर देखो जी यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ वीटी कैसा होता है, फिर देखो यूनिफॉर्म रिटार्डेड का कैसा होगा। तो जल्दी से वीटी ग्राफ ट्राई करो।
दोबारा ही बनाएंगे भाई, बना लो बना लो जल्दी से, फिर मैं शुरू करूंगा बनाना। बना लिया सबने वीटी ग्राफ? हाँ जी, तो वीटी ग्राफ ऐसा बनना चाहिए, ट्रेपीजियम बनना चाहिए। बना लिया सबने ट्रेपीजियम, और सिमेट्रिकल से ट्रेपीजियम बनना चाहिए। अच्छा, और कितनी वैल्यू तक जाना है, वैल्यूज इंपॉर्टेंट है, ये वैल्यू कितनी होगी यहाँ पे? टेन। टेन कैसे निकाला? एरिया अंडर द ग्राफ। कौन सा एरिया कि टू तक तुमने कितना एरिया कवर किया, कितना एरिया है ये? टेन, बेस इंटू हाइट। एंड ध्यान रखो ये टेन क्या बता रहा है, क्या बता रहा है ये? चेंज इन velocity. प्लीज ये मत बोलना कि velocity बता रहा है, चेंज इन velocity बताता है ये, क्योंकि तुमने जीरो से स्टार्ट किया तो टेन ऐड करोगे तो टेन आ जाएगा, तुम बोलोगे हाँ सर टेन ही तो है velocity इसकी, पर this is not velocity, this is change in velocity. Suppose मैं तुमको बोलता कि पार्टिकल के पास पहले से पांच मीटर पर सेकंड velocity थी इनिशियली, तो कहां तक जाएगा ग्राफ? पांच से स्टार्ट करके पंद्रह तक जाएगा। ये टेन का चेंज आया, graph always will give you change in velocity. I hope I am clear with that. ठीक है, तो टेन ये सबको समझ में आ गया कि टेन तक जा रहे हैं हम लोग पहले, फिर हम लोग थोड़ी देर के लिए कांस्टेंट मोशन देख रहे हैं, तो टू सेकंड्स तक, फिर फोर सेकंड्स तक कांस्टेंट मोशन और सिक्स सेकंड तक हम लोग रिटार्ड कर रहे हैं। अब ये कैसे समझ में आया कि सर हम लोग रेस्ट पे आ जाएंगे वापस, बिकॉज ऑब्वियसली हमारा ये वाला जो एरिया है ये फिर से क्या बताएगा, चेंज इन velocity, और ये एरिया कितना है हमारा, माइनस टेन। तो टेन और माइनस टेन, तो पहले मेरा टेन बढ़ी बढ़ी velocity, फिर मेरी टेन घट गई velocity. जीरो से स्टार्ट करके पहले टेन पे आ गए, फिर वापस कितने पे आ गए, जीरो पे आ गए, तो ये मेरा ग्राफ बनेगा। आई होप सबको ये बात क्लियर है। अब जल्दी से लग जाओ एक्स टी ग्राफ बनाने पे, फिर क्विकली बना के दिखाना, टाइम मत लगाना। क्विकली एक्स टी ग्राफ ट्राई करते हैं।
ढंग से आइडेंटिफाई करो पहले कि इसमें तुम्हारा ग्राफ की क्या शेप रहेगी, यहाँ क्या शेप रहेगी, यहाँ क्या शेप रहेगी, कि जीरो से टू हम ये शेप बनाएंगे। ग्राफ स्टार्ट तो ओरिजिन से करना है, इसमें तो किसी को कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है। बट शेप को प्लीज ध्यान में रखना कि कैसी शेप बनेगी जीरो से टू तक, टू से फोर कैसी शेप रखनी है, फोर से six. And also make sure कि ग्राफ को नीचे नहीं लेके आना, ऊपर ही ऊपर जाता रहना चाहिए ग्राफ। क्यों? क्योंकि हम लोग कभी वापस तो आ ही नहीं रहे। देखो मैं अपने घर से निकला, मैं पहले मैं हमेशा आगे ही बढ़ते जा रहा हूं। क्या मेरी कभी भी velocity नेगेटिव हुई? नहीं। velocity घट जरूर रही है लेकिन नेगेटिव नहीं हुई। नेगेटिव velocity कब होगी? जब मैं नीचे जाऊंगा टाइम एक्सिस के। velocity पॉजिटिव है, मैं अपने घर से दूर ही जाते जा रहा हूं। हां, अगर ये ग्राफ आगे भी बढ़ते जाता तो मेरी पोजीशन कम होती लगती। उसका मतलब होता कि अब मेरी velocity नेगेटिव हो गई, अब मैं अपने घर वापस आना स्टार्ट करके हूं, तो मेरी पोजीशन जरूर कम हो सकती है। लेकिन अभी हमारी पोजीशन सिर्फ ऊपर की तरफ बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बट विद प्रॉपर शेप्स। ठीक है, बनाया किसी ने? दिखाओ कैसा बना रहे हो। गलत बना रहे हो, तुम्हारा भी गलत है। ये बना गलत है। स्ट्रेट लाइंस कैसे बना देंगे सारी?
सर स्ट्रेट नहीं वो ग्राफ पे नहीं गया थर्टी
वो वैल्यूज तो ठीक है, मुझे शेप भी प्रॉपरली बना के दिखाओ ना। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, ग्राफ नीचे नहीं आना चाहिए सिक्स, सिक्स सेकंड्स तक, वो ऊपर ही जाते रहना चाहिए। दिखाओ, गलत है। शेप तुमने एक ही शेप कैसे बना दी? क्या हमेशा पैराबोला बनता रहेगा जीरो से सिक्स तक? जीरो से टू तक पैराबोला होगा, अपवर्ड पैराबोला होगा जीरो से टू तक, क्योंकि पॉजिटिव acceleration है। टू से फोर तक एक स्ट्रेट लाइन बनेगी और फोर से सिक्स तक एक डाउनवर्ड पैराबोला बनेगा, क्योंकि नेगेटिव acceleration है फोर से सिक्स तक। समझ में आया? तो ग्राफ देखो कैसा दिखेगा, ध्यान से देख लो अब इधर। जीरो से लेके टू सेकेंड्स तक, जीरो से लेके टू सेकेंड्स तक एक अपवर्ड पैराबोला, टू सेकेंड्स तक upward parabola, upward parabola basically upward. फिर टू से लेके फोर तक एक स्ट्रेट लाइन, फोर तक एक स्ट्रेट लाइन, और फोर से लेके सिक्स तक एक डाउनवर्ड पैराबोला। ये ग्राफ बनेगा, upward parabola, straight line, downward parabola. और ये तुम बेसिकली पैराबोला के ना हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच चुके हो। तुम फर्दर और आगे जाते, सपोज ये ग्राफ आगे भी होता, अब तुम नीचे आना स्टार्ट करते, तुम्हारी पोजीशन वापस आना स्टार्ट कर देगी। और तुमको पता है यहां velocity क्या होती होती है जीरो सिक्स पे, तो अगर मैं यहाँ पे टेंजेंट बनाऊंगा तो वो एक वो highest point of the parabola पे पहुंच चुके हो। ये ग्राफ बनना था। एंड वैल्यूज तो बड़ी आसान है देखनी। मैं तुमको पूछूं कि पहले दो सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर हुआ, तुम बोलोगे सर इसका एरिया निकाल लो, और एरिया कितना निकल के आएगा टेन, तो मतलब टेन तक। फिर अगले दो सेकंड में अगर निकालना पड़ जाए तो इतना एरिया निकल के आएगा, और ये कितना आएगा two into ten that is twenty, मतलब टेन में ट्वेंटी और डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया तो कहां पहुंच गए थर्टी। एंड फाइनली लास्ट हमने टेन मीटर्स और कवर कर लिया, ये भी टेन है, ये ट्वेंटी था, तो थर्टी में टेन और जोड़ दो तो कहां पहुंच गए हम लोग फोर्टी। ये ग्राफ होगा। समझ में आया? मैं फिर से रिपीट कर देता हूं बिकॉज बहुत इंपॉर्टेंट है ग्राफ्स की कन्वर्जन। स्टार्टिंग में मेरे पास यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन था तो velocity बढ़ती गई, फिर मेरे पास कांस्टेंट मोशन था तो velocity कांस्टेंट रही, फिर मेरे पास रिटार्डेड मोशन था तो velocity कम होके वापस जीरो पे आ गई। एरिया से हमको पता चल गया चेंज इन velocity टेन, फिर ऑब्वियसली कांस्टेंट velocity टेन, फिर यहाँ पे हमारी velocity टेन से कम हो गई तो वापस जीरो पे आ गई velocity, सही है। देन फिर मैंने बोला इसको यूज करके एक्सटी बनाना है। पहले दो सेकंड में तुमने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया, जीरो से टेन पे पहुंच गए, अगले दो में फिर टेन से थर्टी पे पहुंच गए, फिर अगले दो में थर्टी से फोर्टी पे पहुंच गए। ये वाला मोशन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मतलब अपवर्ड पैराबोला, फिर टेन से थर्टी पे जाना है, स्ट्रेट लाइन पे जाना है, फिर थर्टी से फोर्टी जाना है, डाउनवर्ड पैराबोला। सबको समझ में आया? दैट्स इट। ये ग्राफ हो गया। इसका अगला क्वेश्चन करते हैं, मिलता जुलता क्वेश्चन होगा। इस बार मैं तुमको बस एक वीटी ग्राफ दूंगा, ठीक है। ये काम करते हैं ना, शुरू से ही बना देते हैं ये पूरा। चलो कुछ ऐसे ही करते हैं, रुको रुको रुको, क्वेश्चन स्टार्टिंग से कर देते हैं, थोड़ा सा इसको क्वेश्चन को एक्सटेंड ऐसा कर देता हूं, रुको।
ये जो मेरे पास स्ट्रेट लाइन थी ना, इसको मैं दो सेकंड के लिए और लंब बढ़ा रहा हूँ। कोई कहाँ गई? ठीक है दो सेकंड के लिए मैंने और बढ़ा दिया इस ग्राफ को, एट सेकंड्स तक ले गए हम हम लोग। ठीक है जी। ऑब्वियसली अब हमारा ग्राफ यहाँ खत्म नहीं हुआ है, यहाँ तक खत्म हुआ है, तो ऑब्वियसली ये भी एरिया ऑब्वियसली बीच में आ जाएगा। एनीवेज ये तो बात की बात है, तो तुम्हें ही कैलकुलेट करना है। ठीक है, एक ये चेंज कर दिया मैंने ग्राफ में, तो मतलब बाकी तो लगभग लगभग चीज सेम है, लेकिन एक छोटा सा एक चेंज बता रहा हूं मैं। ठीक है, लिखो, सारा सेम है। एक लास्ट वाली जो लाइन थी ना, अ पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट था, है ना, पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट वो रखो, from x is equal to minus two कर दो उसमें बस, बाकी सारी कहानी सेम। अ पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, तुम सारा दोबारा बना लो, सारी चीजें, acceleration टाइम ग्राफ क्वेश्चन दोबारा बना लो, सब कुछ दोबारा से कर लो और लिख लो। पार्टिकल लास्ट वाली लाइन थी जो पार्टिकल स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, मतलब टी पे v तो जीरो है लेकिन x कितना है, माइनस टू। अब मुझे बताओ कि बाकी क्या क्या वीटी ग्राफ में क्या क्या करना पड़ेगा। वीटी ग्राफ यहां तक तो सेम ही रहेगा, बस दो सेकंड का आगे का बता दो, आगे कैसे चल, आगे कैसे बढ़ेगा, और फिर वहां से एक्स टी भी बना देना।
इस बार ये एरिया कितना आ जाएगा? माइनस ट्वेंटी। सबको समझ में आ रहा है ना ये? तो अभी हमारा ग्राफ बेसिकली और रिटार्ड और करता जाएगा, नेगेटिव चली जाएगी इसकी velocity, बस इतना ही फर्क आएगा और कुछ भी नहीं है। इस बार जो हमारी velocity है ये नेगेटिव में चली जाएगी। सबने ये ग्राफ बना लिया आगे? इस बार वीटी ग्राफ थोड़ा और आगे तक बढ़ा दिया हमने, सिक्स से एट तक, फर्दर इसको और खींच दिया नीचे तक, और मेरी फाइनल velocity अब कितनी हो जाएगी? माइनस टेन, है ना? क्योंकि देखो ये क्या बोल रहा है कि पहले जीरो से टेन तक बढ़ाई तुमने, फिर माइनस ट्वेंटी होगी, टेन से ट्वेंटी से कम कर दिया, मतलब माइनस टेन velocity हो चुकी है। ये ग्राफ हमारा बन गया। वो यहाँ से देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं। अभी अभी तक कुछ नहीं करना एक्स इक्वल माइनस टू, वो तो पोजीशन बता रहा है स्टार्टिंग की। बेसिकली अब हमारा x is equal to minus two का रोल क्या है इस क्वेश्चन में? रोल ये है कि इस बार तुम्हारा जो ग्राफ है ना, वो जो उसकी स्टार्टिंग पोजीशन, कि जो हमारा ग्राफ है उसकी स्टार्टिंग पोजीशन अब क्या होगी? माइनस टू। ध्यान से देखो, माइनस टू होगी अब उसकी स्टार्टिंग। तो माइनस टू में टेन का जब चेंज आएगा तो कहां तक जाएगा हमारा ग्राफ इस बार? एट। समझ में आ रहा है? एट में ट्वेंटी ऐड करोगे अब हमारा ग्राफ कहां तक जाएगा? ट्वेंटी एट तक जाएगा। फिर ट्वेंटी एट में फर्दर टेन जोड़ोगे तो कहां तक जाएगा? थर्टी। बस कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल सी बात है कि पहले मैं जीरो से टेन जाता था, टेन से थर्टी, थर्टी से, अब बस दो दो मीटर पीछे खींच लो, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग पोजीशन अपनी दो मीटर पीछे रख रखी है, ओरिजिन से दो मीटर पीछे है। तो अगर मैं पहले दस मीटर माइनस टू से कहां तक जाऊंगा? एट तक जाऊंगा, फिर से बीस और आगे अट्ठाईस तक जाऊंगा, फिर अड़तीस तक जाऊंगा, एंड सो।
ये समझ में आ गया सबको? लेकिन ग्राफ यहाँ खत्म नहीं होगा ना अपना, ग्राफ आगे जाएगा अभी और। वही हमको हमको डिस्कस करना है कि ग्राफ अब यहाँ पे खत्म नहीं होगा छह सेकंड पे, ग्राफ का अब करना क्या है, लेट्स अंडरस्टैंड। अब ग्राफ को आठ सेकंड तक लेके जाना है, थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूं कि अब हमारा ग्राफ एट सेकंड तक जाएगा। छह सेकंड तक तो हमने बना के रखा हुआ था, अब देखो क्या होने लग जाए। इसका मतलब समझो कि तुमने फोर्टी तक गए, मतलब ये फोर्टी डिस्टेंस कवर किया, अब माइनस टेन हो गया कि नहीं हो गया ये एरिया, तो मतलब अब दस तुम वापस आ चुके हो, तो मतलब तुम थर्टी डिस्टेंस ही कवर किया तुमने शुरू से, मतलब अब वापस तुम थर्टी एट से कहां पे आ जाओगे, ट्वेंटी एट के ऊपर, तो पैराबोला और आगे बढ़ेगा और कहां पे खत्म होगा जाके, ट्वेंटी एट के ऊपर। दिस इज कि ये जो तुम्हारी रिटार्डेशन हो रही थी सिर्फ दो सेकंड के लिए नहीं हुई, अब टोटल चार सेकंड के लिए हुई है। और पहले तुम हाईएस्ट पॉइंट तक पहुंच गए थे पैराबोला के, वी जीरो तक पहुंच गए थे, अब तुम्हें नीचे भी आना स्टार्ट कर दिया क्योंकि अब तुम्हारी पोजीशन घटना स्टार्ट हो गई है। ये पूरा ग्राफ देखो क्या बताता है, ये बोलता है यहां से जीरो से टू सेकंड, तुम, तुम जीरो सेकंड पे अपने घर पे हो, है ना, घर से दो मीटर पीछे लगा लो, चलो तुम वहां पे, तुमने पहले तेजी से भगाया, एक्सेलरेट किया, फिर तुम कुछ देर दो सेकंड के लिए कांस्टेंट स्पीड पे जाने लग गए, फिर तुमने चार सेकंड के लिए स्पीड को बढ़ा, बेसिकली फिर अगले दो सेकंड तक, मतलब छह सेकंड तक तुम्हारी स्पीड जीरो होगी, फिर तुमने वहां से उल्टा घुमा लिया बाइक को और दो सेकंड के लिए तुम अब अपने घर की तरफ वापस आने लग गए सिक्स से एट तक। तो तुम्हारी पोजीशन पहले ये तो मैक्सिमम पोजीशन, ये तो फारदेस्ट तुम घर से गए थे, लेकिन फिर तुम अब दो सेकंड के लिए घर वापस आने लग गए, तो एक्स तुम्हारा घटना स्टार्ट कर गया। तो अगर तुमने यहाँ पे दस मीटर, लास्ट के दस मीटर और ये जो पहले दस मीटर है ये कंपनसेट हो चुके हैं तो तुम यहीं पे हो, जहां तुम फोर सेकंड पे हो वहीं पे तुम कहां पे हो, एट सेकंड पे भी तुम सेम पोजीशन पे। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? जहां तुम फोर सेकंड पे हो वहीं तुम एट सेकंड पे हो, क्योंकि फोर से सिक्स तुम सामने जा रहे थे, सिक्स से एट तुम वापस आ रहे। स्टार्टिंग पोजीशन की इंपॉर्टेंस समझ में आ गई। अगेन डीसी पांडे में ये सब दे रखा है, ठीक है जी, एक ऐसा भी क्वेश्चन है। तो मैं अब काम करता हूं, तुमको मैं डीसी पांडे वाला क्वेश्चन देता हूं। आई एम नॉट श्योर कि वो नॉन मेडिकल वाली में है या मेडिकल दोनों में है या नहीं है, बट जो भी मेरे पास क्वेश्चन है तुमको मैं वो दे देता हूँ। किसी के पास पीडीएफ है, प्रिंट आउट निकाला एक बार देखना, शायद तुम्हारे वाले में हो, वरना मैं अपनी बुक लेके आता हूँ। किसी के और के पास है तो ऐसे देख के रहे थे। ग्राफ्स कहाँ है इसमें? तुमने आधा ही निकाला क्या? इसे अगला ही पेज चाहिए मुझे इसका।
तो ना जो चेक पॉइंट 3.6 है ये भरा पड़ा है ग्राफ से, पूरा ग्राफ से ग्राफ्स हैं। तो आई वुड से आज की डेट में ही जाके इसको खत्म कर देना, ठीक है। एक आध क्वेश्चन हम लोग यहाँ देख लेते हैं। क्या 3.6, 3.7 भी है इसके पास, <laughs> बहुत काम है तुम्हारे पास अभी भाई। इसको ना खत्म करना स्टार्ट कर दो, डीसी पांडे ना लग जाया करो बस। देख 3.5 क्या कर लिया, 3.5 तक? 3.5 में क्या है? नहीं वो नहीं करना, नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है 3.5 में। आ, ये मत करना, 3.5 नहीं करना, बट 3.6 में ना मुझे ग्राफ्स दिख रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि ग्राफ्स वाला काम तुम कर लिया करो। और इतनी मेहनत यार खुद से कर लिया करो कि तुम्हें पता है कि आज ग्राफ्स डिस्कस हुआ है, ढूंढ तो लोगे ही तुम खुद से कि ये ग्राफ्स के क्वेश्चन हो, कर लिया करो घर जाके। डोंट वेट कि मैं बोलूंगा ये करना वो करना, देख लिया करो। चलो क्वेश्चन करो जल्दी से। Velocity टाइम दे रखा है हमको, उससे एक्स टी ग्राफ बनाना है, तुम्हारा काम है जल्दी से। लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन। तो I am giving you a velocity time graph, जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को। मतलब वीटी ग्राफ मैं लिख रहा हूं दो minute. This is a VT graph, values दे रहा हूं 2 seconds, 4 seconds, 6 seconds, 8 seconds. This is 10, this is 20 metre per second में है ये, ये सेकंड्स में है, ये मीटर पर सेकंड में है। तो इसका एक्स टी बनाओ जल्दी से। हाँ जी बना दिया। हाँ वो अज्यूम करके चलो कि टी जीरो पे एक्स जीरो है। तो पहले ये आइडेंटिफाई, सबसे पहले तो तुमको ये समझ में आना होगा कि पार्टिकल कभी भी वापस नहीं आ रहा, वी कभी नेगेटिव हो ही नहीं रहा, तो एक्स हमेशा बढ़ते रहना चाहिए ग्राफ हमेशा। और वो देखना कि डाउनवर्ड पैराबोला से बढ़ेगा, अपवर्ड से बढ़ेगा, स्ट्रेट लाइन से बढ़ेगा, वो आइडेंटिफाई करो कब कब क्या होगा। चार पार्ट्स में ब्रेक कर लो इस ग्राफ को। अच्छा तन्वी, तो आई वुड से कि आज सब लोग ग्राफ्स प्रैक्टिस कर लेना घर पे जाके वो चेक पॉइंट से, ठीक है।
कल वाली क्लास में फिर से मैथ्स पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है? तो मजा आएगा कल। ये, ये डाउनवर्ड बना दिया तुमने, डाउनवर्ड हो गया ना, अपवर्ड। नीचे क्यों जा रहा है ग्राफ? अभी मैंने बताया ना रिटार्ड हो रहा है। देखो जब, जब तुम सेंटर पे आए हो अभी, तुमने ब्रेक लगाई होगी ना, थोड़ी देर पहले स्टार्ट कर दी होगी, फिर यहाँ जाके आके रुक गई होगी।
अच्छा ठीक है सर, टिप तक पहुंचेगा।
आए तो तुम सामने ही हो ना, ब्रेक लगाई है तुमने। जब velocity नेगेटिव होती है तब पीछे जाना स्टार्ट करते हैं ना हम। हाँ अब तक सही है अभी, हम्म। आगे बढ़ना। आ, नहीं अब गलत हो गया। सौ में से तो तुम्हारे मैथ्स में कितने हैं? अच्छा तो अच्छा तुम्हारा ही नाम था वो निहार के अगले वाला, सर ने आज डाल रखा था। तुम्हारे नाम में सी आता है के आता है?
ठीक।
उन्होंने सी डाल रखा था इसलिए मुझे डाउट हुआ आज। गलत है, नीचे क्यों जा रहा है ग्राफ? मैं फिर से बोल रहा हूँ नीचे नहीं जाना ग्राफ, ये नीचे तब जाएगा ना अगर velocity नेगेटिव होगी तो पीछे डिस्टेंस। प्लीज मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ग्राफ हमेशा ऊपर ही बढ़ना चाहिए, कैसे भी शेप हो वो मुझे नहीं पता अभी, वो तो मैं बना के दिखाऊंगा। ग्राफ के लिए नीचे नहीं आना चाहिए यहाँ से, क्योंकि नीचे आने का मतलब यह है कि तुम वापस आने लग गए हो। वापस तो तब आओगे ना अगर तुम्हारी कभी velocity नेगेटिव हुई होगी। तुम्हारी velocity पॉजिटिव है, सबको ऐसा लग रहा है कि सर नहीं velocity कम होने लग गई तुम पीछे आने लग गए। भाई कम होने का मतलब ये थोड़ी है कि तुम पीछे आने लग गए। मैं जा रहा हूं, मेरे सामने कोई एक व्हीकल है, म-, मेरे सामने कोई एक कुछ आ गया, अब मुझे रोकना है, उसमें हिट नहीं करना, मैं ब्रेक मारूंगा। ब्रेक मारने का मतलब ये नहीं कि मैंने रिवर्स गियर मार लिया। ब्रेक मारना मतलब जा तो सामने रहा हूं लेकिन स्लो हो रहा हूं, तो ब्रेक मार रहा हूं लेकिन मैं पीछे नहीं जा रहा हूं, ब्रेक मार रहा हूं, मेरा डिस्टेंस तो आगे ही बढ़ेगा ना ऊपर। मेरा डिस्टेंस मतलब मेरे एक्स नीचे कब आऊंगा? जब मेरी ये velocity नेगेटिव होगी, जब मैं उल्टे डायरेक्शन में वापस आने लगूंगा। प्लीज इसका ध्यान दो यार, जो चीज मैं बोलता हूं ना उसी चीज को गलत बनाते हैं फिर हम लोग।
एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है?
क्या
एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है?
एरिया ऑफ, शर्म नहीं आती भाई। भाई इसको सम, बता दो कोई एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है। कितने नंबर आए हैं टेंथ में मैथ्स में बोर्ड में?
नहीं।
शर्म नहीं आती तुम लोग को एकदम, मतलब ना चलो नहीं पता होता तो ऐसा क्वेश्चन पूछो तो मत ना मेरे से, इतनी देर में तुम बाजू वाले से पूछ लो क्लास में, इतना इसको भी नहीं पता।
पता ही नहीं उसको भी नहीं पता।
सर पता है सर मैंने तो कर दिया। सर ये सुन ही रहा, मैंने कहा ऊपर वाली ट्रायंगल लिख दिया, नीचे वाली।
चलो भाई, अच्छा जीरो जीरो से स्टार्ट करना है तो ओरिजिन से स्टार्ट होगा। अब यहाँ पे ना acceleration, कैसी acceleration है? पॉजिटिव, तो कैसा पैराबोला बनेगा? अपवर्ड। तो पहले तो बना दो यहाँ पे अपवर्ड, पहले दो सेकंड के लिए अपवर्ड पैराबोला बना दो और ये एरिया अंडर द कर्व निकालो। ये एरिया कितना निकल के आ रहा है? Half into two into ten, this is equal to ten. समझ में आ गया? ओके, इसके बाद अब हमारा कैसा मोशन आ जाएगा? स्ट्रेट लाइन का मोशन। तो स्ट्रेट लाइन का मोशन आ जाएगा क्योंकि हमारी acceleration जीरो हो गई है और ये डिस्टेंस कितना कवर किया हमने बाद में? ट्वेंटी। तो टेन से अब हम कहां जाने वाले हैं? थर्टी के ऊपर with the help of a straight line. सही हो गया? मेरे पास ना जगह कम पड़ गई है मुझे लग रहा है, तो मैं इसको नीचे शिफ्ट कर देता हूँ थोड़ा सा। अब देखना यहाँ से, अब इसके बाद फर्दर ग्राफ हमारा कैसा बनना चाहिए? फोर से लेके सिक्स तक। Acceleration फिर से क्या है? पॉजिटिव। और ये एरिया कितना निकल के आ रहा है? थर्टी आ रहा है। तो मतलब हम थर्टी से कहां जाएंगे? थर्टी और ऐड करके सिक्सटी, और फिर से कैसा पैराबोला? अपवर्ड। तो मैं सिक्सटी पे पहुंच गया हूं। क्या यहां पे सबको समझ में आया? And last part of the graph, इस बार क्या होने वाला है? अब ए कैसी है? नेगेटिव। कैसा पैराबोला बनेगा? डाउनवर्ड। और ये डिस्टेंस कितना आ रहा है तुम्हारा? ट्वेंटी। तो सिक्सटी से अब कहां जाऊंगा? एट्टी पे जाऊंगा। देखो फिर से बता रहा हूं कि आगे ही जा रहे हैं, सिक्सटी से जा एट्टी पे ही रहे हैं, but with a reducing speed. तो सिक्सटी से एट्टी पे जाना है मुझे, but with a reducing speed, मतलब डाउनवर्ड पैराबोला।
और मैं highest point of the parabola पे पहुँच चुका हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी यहाँ पे velocity जीरो होगी। हाईएस्ट पॉइंट पे हमारी velocity जीरो होती है as per the dy by dx zero, right? तो ये 80 पे पहुँच गया, तो ये para upward straight line, upward downward parabola. किसी को यहाँ कुछ भी समझना है तो पूछ लो, ठीक है? और अगर क्लियर है तो जा सकते हो, और कल एक बार ट्राई करके आना, कल तक सारे ग्राफ्स वाले क्वेश्चंस, ठीक है?
एटी वन
क्या नहीं, क्वेश्चन यही था कि वीटी से एक्सटी बनाना।
एटी
अच्छा, एटी ग्राफ भी बनाना चाहते, ट्राई कर लो एक बार, नहीं बनाना चाहते, कोई इच्छा नहीं है। एटी, एटी ग्राफ भी इसका बना लेना, ऑल्दो डीसी पांडे में क्वेश्चन सिर्फ वीटी से एक्सटी था, एटी भी इसका ट्राई करो, अभी कर लो या कल करके आ जाना।
एटी का ट्रिपीजियम का नहीं समझ आ रहा तो उधर क्या
तुम चार पार्ट्स में ब्रेक करो, कहाँ है ट्रिपीजियम भी इसमें नहीं देखना, तुम चार पार्ट्स में ब्रेक करो। पॉजिटिव acceleration, जीरो acceleration, फिर, फिर पॉजिटिव acceleration, फिर नेगेटिव acceleration.
फिर पसीना
बना लिया या अभी बना लो यार, बना ही लो, निपटाओ, खत्म करो, कल फिर नया काम स्टार्ट करेंगे। फालतू में खत्म करो। क्या तुम लोग ना यार, तुम लोग आलसी बन हो और मुझे भी आलसी बना दोगे अपनी तरह। तुम्हारी शक्लें देख के मुझे भी लग गया कि छोड़ो, पर अब मुझे लग रहा है कि नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे तो इसलिए निपटाओ जल्दी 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 जल्दी। चलो भाई निपटाओ जल्दी। एटी ग्राफ, ओए चुप, कॉपी खोल ला। चलो, तो पहले हमारी पॉजिटिव acceleration है, कितनी है वो acceleration, कैसे निकाला? इसकी स्लोप या tan theta basically ten upon two तो फाइव। समझ में आ गया? इसके बाद acceleration कितनी हो जाएगी, ये भी समझ में आ गया कि पहले दो सेकंड तक पाँच थी, फिर अगले दो सेकंड के लिए कितनी है, जीरो, क्योंकि कांस्टेंट velocity है यहाँ पे। उसके बाद फिर से क्या हो जाएगा, फिर से क्या हो रही है, acceleration हो रही है। और तुम ध्यान से देखोगे अब तुमको इसका अगर एंगल यहाँ पे निकालना पड़ जाए, दिस इज टेन, दिस इज टू, फिर से acceleration फाइव, तो एकदम सिमिलर सा डायग्राम यहाँ पे बन जाएगा फाइव। और इसको तुम, और ये तो खींचे ही चला जा रहा है, मतलब सेम ही स्लोप है। अच्छा सॉरी ये पॉजिटिव थी ना पहले, तो इसका कंप्लीट करते हैं।
आई होप ये क्लियर हो गया सबको कि सिक्स तक फिर से पॉजिटिव थी, प्लस फाइव फिर से वैल्यू हो गई। आखिरी दो सेकंड का जल्दी से बता दो, आखिरी दो सेकंड। अब ना यहाँ पे ये tan minus of this tan theta चाहिए, ये कितना है वैल्यू ट्वेंटी, ये वैल्यू कितनी है टू, माइनस टेन होनी चाहिए इस बार value for the last two seconds इतनी आएगी माइनस टेन। समझ में आ गया सबको? एट सेकेंड्स तक माइनस टेन। तो ये ग्राफ ये बना कि पहले दो सेकंड के लिए फाइव की acceleration है, फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर, फिर अगले दो सेकंड की जीरो, फिर अगले दो सेकंड की फिर से फाइव, और लास्ट के दो सेकंड की माइनस टेन। क्लियर है? चलो भाई।